बाहु बल्यनू नेनू असेश मेन माहिश्मती प्रजलधन माना प्राण सम्रक्ष कुडिगा राण त्यागा निकैना विलुकाड बोनने प्रमानन चेस्तु नो बाहु बाहु बल्यनू बाहु बाहु जा निकैना व्याँ आवधना यद DIRECTOR बाह्ँ बाह भड़शना कर दो जार आजिम खो जार कsquए शो, मु कोओा esses हैं ए pulse खुझ भॉवके हो चारज़को भी करून के भी ए रोगिस कुम कार से ही इसारIES टार भी झाल से प्याहँ से बीजे डार भीकाल पकाल वस्पशर भीक जारश्वड़ जारश्ट यह जारश्ब लझ्दब विल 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 वुट वुट हमारे भगवान अमरेंद्र बाहु बाली का प्राक्त हो तो अरण में प्राक्त ह acontece श्याई है जीजिए चाल व्यस्वार व्यस्वार जीजिए इन्र बाहु बली यानि मैं इन्र बाहु बली यानि मैं प्रेस दा बेल आइकन फो मौर अपडेट एंड नॉटिफिकेशन क्या बाहु बली का तीसरा पार्ट बनेगा या नहीं बाहु बली यानि की श्टोरी क्या हो सकती है और क्या सलमान खान नजर आ सकते हैं बाहु बली या नहीं साथ ही पढ़ेंगे लोगों द्वारा पूछेंगे कुछ इंट्रेस्टिंग सवाल और उनके जवाद देंगे इस वीडियो के एंड में हेलो दोस्तों मेरा नाम है अंकेत और आप सभी का स्वागत है वर्लिग्रेड स्टूडियोज के नए वीडियो में बाहु बली एक ऐसे फिल्म बन गही है जिसकी कमाई के आगे किसी भी फिल्म के टिकने की कोई गुणजाईश नहीं है वो बाहु बली की कहानी हो या फिर इसके स्टार कास्ट इसने लोगों को अपना दिवाना बना दिया है बाहु बली एक लौती ऐसे फिल्म है जिसने रिलीज से पहले और रिलीज के बाद कई रिकॉर्ड्स अपने नाम किये हैं बाहु बली के डिरेक्टर ने एक घोशना की है कि भले ही बाहु बली की कहानी बड़े पर खत्म हो जाए पर इसके दुनिया का अंत नहीं होगा लेकिन दुनिया भर में इसके दोनों पार्ट्स को जिस तरह का प्यार और रिस्पॉंस मिला है उससे राजा मौली अपना फैसला बदल भी सकते हैं दुनिया भर के थेटर्स और वर्ल्ड बॉक्स ओफिस में रिकॉर्ड बनाने वाले इस भार्ट्य फिल्म की आउडियंस को निराश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि बाहु बली 3 की रिलीज होने की उमीद अभी जिन्दा है राजा मौली बाहु बली के तीसरे भाग में अम्रेंद्र बाहु बली, शिव गामी और भलाल देव के पिता बिजल देव की कहानी को फिल्म आएंगे ये फिल्म बाहू बली शिरीज का प्रीक्वल होगी जिसमें बाहू बली के जन्ब से पहले की कहानी बताई जाएगी इससे पहले भी एक इंटर्व्यू के दोरान राजा मौली ने इसके बारे में बात करते हुए कहा था तो क्या महंद्र वाहूबली का बेटा भी राजा बनेगा? तो सामने से reply आता है कि क्या मालूम की शिव के मन में क्या चल रहा है? इस dialogue को तीसरे पार्ट के निर्माण के हिंट के रूप में देखा जा सकता है राजा मौली तो कई मौकों पर मुवी के तीसरे पार्ट को बनाने से इंकार करते हैं लेकिन रिपोर्ट के अनुसार जब राजा मौली को बाहू बली सुनामी का दुनिया भर में पता लगा तो वो अपना मूड बदलने पर भी विचार कर सकते हैं रिपोर्ट के माने तो शोबू और राजा मौली की इस टॉपिक पर मीटिंग भी हुई है रिपोर्ट के अनुसार राजा मौली और शोबू ने तीसरे पार्ट को लेकर पहले बार डिसकेशन किया राजा मौली के पिता विजेंदर परसाद को तीसरे पार्ट के लिए फ्लोट तलाशने की जिम्मेदारी दी गई है इस पार्ट को लिखने के लिए कुछ ने राइटर्स की भी मदद ली जा सकती है हॉलिवुड में काम करने वाले कुछ स्क्रिन राइटर्स को भी जोड़ा जा सकता है लेकिन हाँ इतना तो ये मान कर चलिए कि बाहुबली सीरीज की तीसरी मुवी जरूर बनेगी आपको बता दे कि राजा मौली ने 2015 में ट्वीट के जरीए बाहुबली के तीसरे पार्ट की संभावना की और इशारा किया था हाला कि उन्होंने शर्त रखी थी कि ये दर्शकों के रिस्पॉंस पर निरफर करेगा और अगर इसे भी मान लिया जाए तो इस लिहाज से भी दर्शकों को बाहुबली 3 देखने को मिल सकती है वही अगर मीडिय रिपोर्स देखें तो लंडन में बाहुबली दा कंक्लूजन की स्क्रीनिंग के दोरान राजा मॉली ने कहा था कि अगर उनके पिता कोई बहुत ही बहतरीनी स्क्रिप्ट के साथ आते हैं तो तीसरा पार्ट बनने से कोई नहीं रोग सकता ऐसी खबर भी है कि करन जोहर और शोबू से इमोशनल लगाव होनी की वज़ह से राजा मॉली तीसरा पार्ट बनाने के लिए हाँ कह दे वो इसमें ये शर्त रख सकते हैं कि बाहुबली 3 के लिए करन और शोबू एक साथ प्रोड्यूस करें ये बहुत कम लोग जानते होंगे कि अमिताब बच्चन भी इस फिल्म में काम करना चाते थे उन्होंने डिरेक्टर ऐसे राजा मॉली से इस बारे में बात भी की थी लेकिन राजा मॉली के पास अमिताब के लिए कोई रोल नहीं था इसलिए अमिताब इस फिल्म का हिस्सा नहीं बन सके सिर्फ अमिताब बच्चन ही नहीं, बलकि श्री देवी भी इस फिल्म का हिज़ा ना बन सकी आपको बता दू कि इस फिल्म ने पहले ही दिन 121 करोर रुपए का बिजनिस किया था इतना ही नहीं, फिल्म ने इडवांस बुकिंग के मामले में भी रिकॉर्ड बनाया था राजा मौली ने बताया कि बाहु बली 3 फिल्म का सीक्वल नहीं होगा, बाहु बली की कहानी बाहु बली 2 में खत्म हो जाएगी इतना ही नहीं बलकि पता चला है कि बाहुबली 3 के लिए हॉलिवुड के टर्मिनेटर अर्नॉल्ड स्वर्जानेगर से भी पात चल रही है सोचिए वाकर जब टॉलिवुड, बॉलिवुड और हॉलिवुड के एक्टर्स जब एक ही फिल्म में साथ नजर आएंगे तो ये अनुभव कितना अद्भूत होगा बाहुबली की काम्याभी को देखते हुए लगता है कि वाक कही में राजा मॉली ये चमतकार कर सकते हैं जो कि अब तक नहीं हुआ राजा मॉली के फिल्म बाहुबली दे कंक्लूजन को रिलीज हुए एक साल भी नहीं हुए और इस फिल्म पर धेरो आवार्ड्स की बरसात हो गई फिल्म को तीन नैशनल आवार्ड्स से नवाजा गया है बेस्ट एक्शन, स्पेक्शल इफेक्ट्स और पॉपुलर फिल्म के लिए बाहुबली दे कंक्लूजन वाक्स आफिस पर 1200 करोड रुपे का अगड़ा छोने वाली पहली इंडियन फिल्म है अब इस फिल्म नहीं चीन, जापान और पाकिस्तान में भी अपना पर्चम लहराया है अब देशी नहीं पूरी दुनिया जान गई है कि कटपा ने बाहुबली को क्यों मारा आए जानते हैं इस फिल्म से जुड़ी कुछ इंट्रेस्टिंग बाते तो सल 2015 में बाहुबली का पहला पार्ट आये था इस फिल्म में भलाल देव की सांड के साथ लड़ाई दिखाई गई थी इसके लिए मेकर्स ने स्पेशल इफेक्स का सहारा लिया था जैसा सीन फिल्म में दिखा, सचाई उससे बिल्कुल अलग है इसकी हकीका जानकर शायद आप अपनी हसी ना रुख पाएं यह सीन फिल्म के बहतरीन सीन में से एक माना जाता है इस सीन को शूट करते समय वी एफेक्स यानि की वीजूल इफेक्स का इस्तमाल किया गया इसमें जिस सांड से भलाल देव लड़ते नजर आ रहे थे वो असल में कुछ ऐसा था जब सांड भागता हुआ भलाल देव की तरफ आता है तो दर्शोगों की सांसे थम जाती है वो असल में ऐसा दिखता था भलाल ने पहले सिर्फ एक्शन किये इसके बाद वी एफेक्स की साहिता से सीन में सांड को जोड दिया गया एक सीन में भलाल देव सांड के उपर पूट कर उसे मारते हुए नजर आए थे वो सीन कुछ इस तरह शूप कुआ था लड़ाई में सिर्फ सांड के सीन का इस्तमाल किया गया था इस दोरां सांड के साथ कटापपा भी नजर आए थे और आपको बता दे कि कटापपा के सीन की हगीकत भी ऐसी ही है इसे भी वी एफेक्स के जरिये तयार किया गया था बाहु बली दे कंक्लूजन के वी एफेक्स सुपरवाइजर थे आर्सी कमाल कंनन और बाहु बली दा बिगनिंग के वी एफेक्स सुपरवाइजर नैशनल अवार्ड बिनर वीश्री निवास मोहन थे फरवरी 2017 में शोशल मीडिया पर एक पोश्ट के जरिये कमाल कंनन ने बताया था कि फिल्म के वी एफेक्स सीन को अंजाम देने के लिए टैकनीसियन्स की कई टीमें जूटी हुई थी उनके मताबिक दुनिया भर के 33 से ज़्यादा स्टूडियोज ने मिलकर वी एफेक्स पर काम किया औक्टूबर 2015 में उनकी टीम ने वी एफेक्स पर काम करना शुरू किया था और रिलीज से सिर्फ दस दिन पहले पोस्ट प्रोडक्शन का काम पूरा हो पाया था तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अब बारी है कमेंट सेक्शन की तो सबसे पहला कमेंट है ये बैंजो फिल्म का बजट और फिल्म ने कितना कलेक्शन किया था ये जानना चाहते हैं तो दोस्तों आपको बता दू कि फिल्म ने कलेक्शन किया था पंदरा करोर का और फिल्म का बजट था तीस करोर अगला कमेंट है प्रबेश शुबेदी ये जानना चाहते हैं कि क्या चेनने एक्स्प्रेश टू आएगी या नहीं दोस्त अभी इसके बारे में कोई भी इंफुमिशन फिल्मेकर्स ने शेयर नहीं की है कि ये फिल्म फ्लोर पे आएगी या नहीं नेपाल ये जानना चाहते हैं कि सनी देओल की कौन कौन सी मुवीज आ रही हैं तो दोस्त आपको बता दे कि सनी देओल की फिल्म सा रही है भाया जी सुपर स्टार और यमला पगला दिवाना फिर से ये जानना चाहते हैं कि प्रिटी जिंडा का हस्बेंट इंडियन है या नौन इंडियन और उसका नाम क्या है दोस्त आपको बता दी कि वो इंडियन नहीं है और उनका नाम है जैने गुड इनफ अगला कमेंट है नसी खान का और सेम कुश्चन है इंडियन वीडियो का क्या करन अर्जुन टू आईगी या नहीं दोस्त अभी इसके बार में कोई भी इंफोर्मिशन फिल्मेकर्स ने शेयर नहीं किये कि ये फिल्म कब आईगी प्रिशना कान ये बागी टू का कलेक्शन जानना चाहते हैं इंडियन और वर्ल्ड वाइड तो दोस्त आपको बता दो कि इस फिल्म से रिलेटीड कोई भी इंफोर्मिशन फिल्मेकर्स ने शेयर नहीं की है आगे हमारे ऐसे बहुत से दूर्स जिनको हमारी वीडियोज अच्छी लगती हैं और वो लोग हमें कमेंट करके डेली पॉजिटीव रिस्पॉंस देते हैं उन लोगों का नाम है जोसिन एसके नसी खान रोनी एसके खान वर्ल्ड और भी बहुत से लोग हैं तो दोस्तों म की इंट्रेस्टिंग फैट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें डोंट फोगेट तो प्रस दबाल आइकन क्या बाहवली थिरी बनाई जा सकती है बाहवली थिरी के लिए बॉली बुड के किन किन सुपरिस्टार को काश्ट किया जा सकता है बाहवली ने IPL को कैसे मात दी थी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉली ग्रहत के फिल्मी गलियारे में कुछ भी कहिए लेकिन बॉलिवुड तो बॉलिवुड होता है और आपके बॉलिवुड कीडे ने कभी न कभी तो बाहवली की बॉलिवुड स्टार कास्ट के बारे में सोचा होगा वैसे फिल्मे गलियारों में आये दिन इस पर discussion होते ही रहते हैं और बाहवली का सबसे दिल्चस्प discussion होता है बाहवली की Bollywood Starcast अब सबसे पहला नाम होता है प्रभास और सल्मान खान हाला कि पहले की बात और थी लेकिन अब सल्मान बाहवली के किरदार में कैसे लगेंगे पता नहीं हाला कि लोगों का मानना है कि सल्मान खान से बहतर आपसंस बॉलिवुड के पास बाहवली रिमेक के लिए है वैसे तो बाव वली का बॉलिवूड रिमेक बनना ना के बराबर लेकिन सोचे की वाकई अगर ऐसी कोई फिल्म बने तो कितनी सांदार होगी प्रभास के किरदार के लिए तो हमारे पास कई आपसंस है वहीं जब बाव वली रिलीज हुई तभी से लोगों ने इसकी बॉलिवूड इस्टार कास सोच ली थी फिल्म में केटिना कैप्स तबू से लेकर अब से एक बच्चन तक को जगा मिली थी लेकिन आब वक्त बदल चुका है और बॉलिवूड भी हाला कि सुपरस्टार आज भी सल्मार खान है और उन्हें लीड रोल से कोई नहीं हटा सकता वाव वली के साथ मिलकर वो आठ सो करोण का बॉक्स ऑफिस प्लान भी बना चुके हैं वैसे तो यससर राजा मौली एक हजार करोण की मावारत की तयारी कर रहे है लेकिन वाकई वो चाहे तो इस स्टार कास के साथ बाव वली का रिमेक बना सकते हैं अगर बाव वली करदार की बात करें तो रितिक रोसन रितिक पौराणी का और पीरियट करदार बड़े सांदार ढंक से निभाते हैं एक तरफ जहां उन्होंने जोधागबर में कमाल किया वही मोहन जोद्रो कैसी भी फिल्म रही हो लेकिन रितिक रोसन फिल्म में ठीक ठाक लग गए थे वैसे भी उनकी फैन फालोइंग सांदार है ऐसे में बाववली के किरदार में रितिक रोसन जान डाल देते हैं अगर आमिर खान को इस रोल के रूप में देखें तो उन्हें हर तरह के किरदार में देखा जा चुका है लेकिन ऐसे कभी नहीं देखा गया तो आमिर खान अगर बाहुवली का किरिदार निभाते हैं तो कैसे लगते हैं ये देखना काफी दिल्चस्प होगा वैसे तो सलमान खान सुल्तान है लेकिन जब से बाहुवली रिलीज हुई है तब से सब का यही मानना है कि सल्मान को चाहे बॉलिवुड का बाह वली कहलो या फिर प्रभास को साउत का सुल्तान दोनों एक ही बात है वैसे भी बीर जैसे फिल्म में सल्मान खान अपना पीरियड ड्रामा वाला जल्वा दिखा चुके तमन्ना भाटिया वाला किर्दार सुर्द्धा कपूर सुर्द्धा कपूर तमन्ना भाटिया की अवंतिका किर्दार बाको भी निभालेंगी एक तरह बागी में उनके स्टंट्स तो लोगों ने देखी लिए हैं वहीं दूसरी तरह सुर्द्धा कामुक अंदाज में बेहत खूबसूरत लगेंगी और बाव वली के साथ उनके भीगे भीगे गाने अनुसका से ट्थी द्वारा निभाएगे रोल की बात करें तो लोगों का मानना है कि सुराक्षी सिनहा देव सेना के किर्दार के लिए परफेक्ट होगी क्योंकि पहला तो वो रितिक रोसन के साथ रोमांस करती हुई सूट कर जाएंगी और फिर उम्र बढ़ने के किर्दार में वो भी बाकू भी जमेगी लेकिन कटपा का रोल को निभाएगा अगर ध्यान से देखा जाए तो कटपा के रोल के लिए नसरुदीन साथ फिल्म का सबसे अहम किर्दार जिस पर पूरे देश की नजरे है आखिर उसने बाववली को क्यों मारा ये नसरुदीन साथ बड़े अच्छे से समझा लेंगे के बाद आता है एक महत्वप्रूं करेक्टर श्यूगामी श्यूगामी के करेक्टर के लिए विद्या बालन से बेहतर कोई और चॉइस नहीं हो सकती है वैसे अगर वो ये किर्दार नहीं निभाती है तो आपसंस में हमारे पास है अगर विज्जल देव के करेक्टर की बात करें तो इस रोल को अनफम खेर बहुत संजीदगी के साथ निभा सकते है उनमें निगेटिव, पोजिटिव और ग्रे हर तरह का स्टेट दिखाई दे जाएगा कालके असरों के राजा कालके की भूमका में नवाजुद दिन सिद्ध की बेहतरी लगेगे तो दोस्तो अगर आपको भी बाहुवली की काश्ट के कुछ आइडिया हो तो हमें नीचे कमेंट बाक्स में जरूर बताएं आजामोले स्टार बाहुवली को आज रीज हुए पूरे दो साल हो गए और इन दो सालों में भी फिल्म की यादे आज तक ताजा है चाहे वो प्रभास का किरदार अमरेंद बाहुवली हो या फिर राणा दगुपाती का किरदार भल्लाल देव फिल्म के दो साल पूरे होने की खुसी में फिल्म के ट्वीटर हैंडिल से एक सांदार ट्वीट किया गया था बाहवली को पूरा हुए दो साल हो चुके है फिल्म ने ना केवल सांदार रिकार्ड बनाये थे बलकि भारतीय सिनेमा के स्टेंडर्ड से सांदार कीर्तमान और उदारन भी लिखे सभी को धन्यवाद इस फिल्म को इतना प्यार देने के लिए वैसे हिंदी सिनेमा में भी बाहवली ने काफी मिथक तोड़ी थी फिल्मों के लिए IPL सीजन ठंडा माना जाता है और इस दोरान लोग मैच देखना पसं करते हैं फिल्मे नहीं लेकिन बाहवली ने साबित किया कि लोग फिल्मे भी देखते हैं और तावर तोड़ देखते हैं बास अरते फिल्मे देखने लायक होतो बाहवली को फेस्टिवल के बिना रिलीज किया गया था अक्सर देखा गया है सलमान खान की ईद और शारुक खान की दिवाली आमिर खान का क्रिस्मस और जो बचे वो अक्षेकमार रितिक रोसन का इन सब चक्कर में पढ़कर फिल्मे नहीं कमाती हैं ये बाहवली ने दिखा दिया एक मित इस्टारडम से कमाती हैं फिल्मे फिल्मे जब तक कोई बड़ाइस्टान नहीं होगा तब तक फिल्म नहीं कमाएगी ऐसा नहीं होता है बाव बली में तमन्ना छोड़ कर किसी को लोग नहीं जानते थे बलकि राजा मौले भी चाहते थे कि फिल्म में पहचानने हुए चेहरे हो जैसे रितिक रोसन, जान इब्राहिम पर ऐसा नहीं हो पाया और सायद अच्छा ही हुआ बात करते हैं परमोशन से परमोशन के बिना भी होता है गुजारा सारुखान रेल से रैस का परमोशन कर रहे थे तो अब से एक बच्चन एक ही दिन में दस सहर जाकर अपनी फिल्में परमोट किये इतने ज़्यादा परमोशन से कुछ नहीं होता बिना परमोशन भी फिल्में चल जाती है अगर ढंक से प्लान किया जाए तो कंटेंड होता है बॉक्स ओफिस का बाप केवल एक स्टार को लेकर गाने डालकर एक आइटम नम्मर और थोड़ा सा रोमान से फिल्म के लिए काफी नहीं होता फिल्म को कंटेंड चाहिए तब जाकर वो बॉक्स ओफिस पर टिकती है बिना आइटम सॉंग के भी फिल्म हिट होती है ये तो बॉलिवूट जरूर सीख ले स्क्रेन से नहीं दर्सकों से होती है कमाई हर स्टार अपने रिलिज की स्क्रेन बढ़ाता जाता है जैसे अगर बजरंगी 4000 स्क्रेन पर रिलिज हुई तो सुल्तान 5 जार लेकिन इससे कुछ नहीं होता उम्र इसे नहीं बनता हीरो हीरो और रोमांस उम्र देख कर किया जाना चाहिए वरना कितना भी सुपर्स्टार हो दर्सक उसे नकार ही देंगे फटाफट नहीं बन जाती फिल्मे बावबली पांच साल में बनी यहाँ प्रेम रतंधन भायो का स्रीवल जरा सा खिचा था कि आफ़त हो गई थी हमारे हाँ 40 दिन में फिल्म मिल्टा लेने की परंपरा है क्योंकि कई स्टार्ज की फिस भी हर दिन के हिसाब से होती है ऐसे में अच्छी फिल्में कहां से बनेंगी जो टिकता है वो बिकता है जो बॉक्स ओफिस पर 10 दिन तक टिका रहा वही भी का यहाँ पर उल्टा होता है शुरू के 3 दिन फिल्म ने जितना कमा लिया वही फिल्म की जमापोजी होती है क्लास वाली फिल्में कुछ फिल्में एक क्लास के लिए होती है ऐसा कुछ नहीं होता अच्छी फिल्में हर दर्सक वक्त देखना चाहता है तीन दिन में सव करों अगर फिल्म ने तीन दिन में सव करों कमा लिया तो वो ब्लॉक बास्टर है यहां बाह बली ने चार दिन तक लगातार सव करों कमाया डारेक्टर वो ही जो हीरो मनभाए हमारे आक्टर अपना डारेक्टर ढून लेता है जैसे कि सलमान ने टाइगर सिक्वल के लिए अपने सुल्तान डारेक्टर को फाइनल कर लिया जबकि एक था टाइगर कबीर खान की कहानी है जो दिमाग से काफी सक्चम है और जो मानते हैं कि सिक्वल ऐसे हवा में नहीं बन जाते एक फिल्म का हवा किसी फिल्म का इतना हवा नहीं बनाना चाहिए कि उसकी हवा निकल जाए जैसे कि हीरो रिमेक को सलमान ने प्रमोट कर कि फिल्म की जान निकाल दी सिक्वल मतलब सिक्वल भाया सीधी सी बात है सिक्वल मतलब सिक्वल होता है और वो काईदे से प्लान बनाने के बाद ही बनाया जाता है बाव वली टू ने बॉलिवुड के उन सभी ठोस नियम की ऐसी की तैसी कर दी थी वो नियम जो थे तो फरजी पर जिनका पालन बॉलिवुड हाथ मेर धोकर करता था फिल्म चल जाए या ना चले इन नियमों को बदलने के कोशिस किसी नहीं की लेकिन बाव वली ट्यू ने एक एक दिन एक एक नियम की धज्यां उड़ा दी और बॉलिवुड को सोचने के जरूत पड़ गई कि क्या वाकई ये नियम किसी काम के थे धीरे धीरे बॉलिवुड में अब ये सारे नियम बदले जा रहे हैं बाव बली को बॉलिवुड कर्ट फिल्मों में क्यों सामिल किया गया है हलो दोस्तों मैं डाक्टर रमेंदर शक्रवर्ती आप सभी का स्वाज़त करता हूँ बॉलिवुड के गल्यारे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ एसेस राजा मौली के फिल्म बाहवली के बारे में जब भी बाहवली का जिक्र होता है भारतिय सन्यमा का रास्ता हॉलिवुड की ओर साब दिखाई देता है क्योंकि एसेस राजा मौली एक ऐसे निर्माता और निर्दे सक्ते जिन्होंने हॉलिवुड की ओर एक रास्ता बनाया है अपने इस फिल्म के माध्यम से क्योंकि इस फिल्म में बहुत सारी ऐसी बाते थे जो लोगों को प्रेद करती हैं हॉलिवूड लेबल की फिल्में बनाने के लिए चाहे इस फिल्म के पात्र को लिया जाए चाहे इस फिल्म की स्टोरी को लिया जाए या इस फिल्म के बेफेक्स को लिया जाए यह सारी बाते जो थी वो सब हॉलिवुड फिल्मों में आप आसानी से देख सकते हैं अगर हम बाववली की स्टोरी की बात करते हैं तो जो बाववली की स्टोरी थी वो हमारे महाकाब रामायड और महाभारत से प्रेरी थे और बाहवली के जो पात्र भी थे वो सारे पात रामायड और महाभारत से ही लिये गए थे अगर सबसे पहले हम बात करते हैं कि बाहवली का जो लीड फिरो यानि कि अमरेद बाहवली अम्रेद बाहवली को रामायड के राम से क्यों प्रेरिद किया गया थे बेसिकली अगर आप चारों तरफ देखते हैं तो हमारे देश का जो समाजिक प्रदिश है वो बदल रहा है सत्ताय तूट रहे समाजिक विसंगति आ गए तो क्योंकि सिनेमा जो होता है वो समाज का आइना होता है और सिनेमा के माध्यम से बहुत सारे निर्देशक ये समझाने की कोशिस करते हैं कि किस प्रकार से समाज को इस गिसा दी जासे है रामायड में का भी पाठ जो है राम के माध्यम से ये दिखाने की कोशिस की गई थी कि हमारा भारतिय समाज कैसा होना चाहिए एक आदर्सवादी रामार में ये दिखाने की कोशिस की गई थी कि एक बेटा अपने बाप का कहना कितना मानता है और बावबली में ये दिखाने की कोशिस की गई है और आज की जो सब्ता है क्योंकि हर कोई चाहता है नारिया अंदोलन को एक प्रकार से समान देना चाहता है तो बाहवली स्साइल राजा मॉली ने और खरलता किया और दिखाने का भी कोशिस किया गया कि एक बुमिन किस प्रकार से पुरुष को कहां से कहां पहुंचा देती है। हाँ, क्योंकि राज सत्ता की कहानी थी, इसलिए थोड़ा-थोड़ा कहीं कहीं पर उसे निरंकुष दिखाया गया है। अब अगर इसमें दूसरे पाथर की बात किया जाए, कि महाभारत का जो सकुनी था और इस बाहुबली का जो खनायक था, दोनों में समानता हैं थी, उस पाथर से प्रेरित था। और महाभारत का जो भीष्म था, और ये बाहुबली का जो कटपा था, दोनों में समानता हैं, उदर महाभारत का भीष्म पूरा जीवन सिंहासन की रच्छा करते हुए, बिना साधी किये हुए, अपना संपूर्ण जीवन ने उच्छार कर देता है। इदर बाहुबली का कटपा भी, बिना साधी किये हुए, अपना सब कुछ राज माता के लिए, बाहुबली के लिए, सब कुछ नुच्छार कर देता है। बस आज की तारीक में बाहवली को प्रिजेंट किया गया था कि जिससे दर्सक वर्क अपने आपको करेंट कर सके और अगर बात की जाए कि बाहवली की पटकता इतनी अच्छी क्यों हो क्योंकि जब तक किसी फिल्म की पटकता अच्छी नहीं होगी तब तक आप किसी अच्छे सिनेमा का निर्मार्ट कर ही नहीं सकते हैं। खास करके SS राजा मौली ने इस फिल्म की पड़कता लिखने में बहुत समय लिया था। आखिरकार बाग बली जो फिल्म हैं वो आज के समय की जो फिल्में हैं उनसे अलग क्यों माने जाते हैं। में कारान था कि इस फिल्म का जो स्क्रीन प्ले हैं एसेज राजा मौली और उनके पिता दोनों ने मिल करके लिखी थे। क्योंकि जब किसी फिल्म का स्कीन प्ले बहुत अच्छा होता है तो निर्देशक के लिए बहुत अच्छा हो जाता है उस फिल्म की कहानी को सूट करना और सबसे बड़ी बात क्या थी इस फिल्म का? कॉंसेप्ट क्योंकि भारतिय जो समाज है वो आज भी अपने उस परिवार में ही जिन्दा रहना चाहता है बिसिकली अपनी एक कॉमुनिटी में जीता है इस फिल्म में भी एक कॉमुनिटी के जरिये ही उस चीज़ को दिखाने के कोशिस की गई बिसिकली जो बाहु बली है वो बाहुबली को इसमें सिर्फ एक राजा की रूप में नहीं दिखाया गया है इस प्रकार से दिखाया गया है कि जो बाहुबली है वो एक पूजनिय हो यही कारान था कि जब फिल्म का निर्मान हो रहा था तो जैन भी छूजे थे उस बाहु बली सब्द से उनको एतराज था कि बाहु बली सब्द क्यों यूज किया गया है तब एससर राजा मौली ने अपने एक साक्षातकार में इसकी सफाई दी थी कि हम बाहु बली सब्द जो यूज कर रहे हैं वो सिर्फ एक सब्द नहीं होगा बल्कि उसका अपना एक सम्मान होगा और वो फूजनिये होगा तब कहीं जाकर के जैन विच्छों ने इसकी इजाज़त भी थी और जो सबसे बड़ी बात ये है कि अगर भारतिय समाज के इतिहास के पन्नों को आप उठा करके दिखते हैं तो हमेशा जो राज सक्ता है वो परिवार के क्लैस से उबजी हुई है कि किस प्रकार से भाई भाई का बत करता है और यही चीज आपको बाहु बली में असपश रूप से दिखाई देती है जब आप बाहु बली सिनेमा देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह सारी जो घटना हैं वो आपके आसपास घटित होती है किस प्रकार से एक भाई दूसरे भाई से दोईस करता है किस प्रकार से एक मा उसके दोनों बेटे हैं लेकिन एक को ज़्यादा प्यार करती हैं एक को कम प्यार करती है लेकिन मा के लिए दोनों बेटे बराबर हैं लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं हमारे रीत रिवाज और परंपरा में बिद्दिवान हैं उन्हीं को देखी देखा हर आदमी उसी प्रकार से अपने आपको ठाल लेका है और सबसे अच्छी बात ये थी कि इसमें जो फ्रेम पसंग दिखाया गया है एक ऐसी नारी को दिखाया गया है कि वो नारी कहती है कि हमारी खुद की अपनी एक आइडेंटी है हम किसी ऐसे इनसान से साधी नहीं करेंगे जिसकी माँ चाहती हो उसके लिए कि मतलब उठाक रखे लाओ और हमारे बेटे के साथ साधी कर उसने कुछ चीज को नकार दिया और दूसरा इस फिल्म का जो बहुत मेर्म पहलू है कि उन प्रसंगों को जिन प्रसंगों की बात हमारे भगवान स्री कृष्ट जी करते कि किस प्रकार से प्रेम किया जाए उस प्रेम की प्रकाष्टा को किस प्रकार से प्रदर्सित किया जाए इस फिल्म में भी दिखाया गया अक्सर जो कि हमारे भारतिय सिनेवा में दिखाया जाता है कि एक गरीब इंसान एक अमीर करने से कैसे प्यार करता है उसी चीज को इसमें भी भी कॉपी पेस्ट किया गया है इस फिल्म का जो नायक है जब रानी से प्यार करता है तो उसे पता नहीं होता है उस रानी को कि ये जो नायक, ये जो अम्रेंद्र है वो किसी देश का राजकुमान नहीं है ये बाद में खुलता है राज और जो कि आज की भी कहानियों में सारी चीजें बिद्दमान है ये सिर्व इसलिए डाला गया है कि फिल्म में थोड़े सी रौचक्ता बनी रहे और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस फिल्म में जिन जिन हत्यारों को इस्तिमाल किया गया है उन सारे हत्यारों का निर्मान इसे जराजा मौली ने अपने समच्छन में स्वेम करवाया था क्योंकि इससे पहले ऐसे हत्यारों का इस्तेमाल किसी भी फिल्म में नहीं किया गया था तो कह सकते हैं कि सिनेमा का जो क्राप्ट होता है वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलता है, कि किसी भी फिल्म का क्राप्ट कैसे होना चाहिए, क्योंकि एक निर्देशक की जो सोच होती है न, वो सिनेवा में दिखाई देती है, जैसे कि आप बात करते हैं कि इस से पहले, बाव बली से पहले कौन सी भव फिल्म थी, तो कि उस फिल्म को भी एक कल्ट फिल्म ही कहा जाता है, क्योंकि उसका जायोग खनायक हो, अगर हम सोले से और बाव बली को कमपेरजन करें, तो दोनों कहीं न कहीं समानता अस्प्राश रूब से दिखाई देती है, क्योंकि उस फिल्म की जो प्रिश्ट भूमी थी, एक ड़क लेकिन बाव बली की जο इस्टोरी है, वो एक महाकथा से प्रिरीत। जिस प्रकार से सोले में एक ड़केद को बहुत बड़ा पावरफुल दिखाए गया है, उसी प्रकार से बाव बली में भी, इस फिल्म के ख्लनायक को बहुत पावरफुल दिखाए गया है। चलिए हम बात करते हैं कि इस फिल्म का संगीत इस फिल्म का जो संगीत था वो ला जवाब है आज भी जब भी बाववली का संगीत कहीं किसी रेडियो या किसी मॉबाइल पर बसता है तो मन करता है बस इहें रूप जाए और सुनें फिर आगे अपने कदमों को बख़ो कि बाववली का संगीत जो है इतना मधूर है खुर कानों को बहुत प्रिय लगता है कोई भी संगीत झाहे इसका बैगराउनữa संगीत हो या मेंस संगीत हो हर संगीत उसका अच्छा है क्योंकि अगर इसमें जो बार बारे जवा गाना बसता है कि जियो और जियो बाहु बली वो अपने आप में इतना पाउरफुल है कि हर आदमी के अंदर एक उर्जा पैदा कर देता है कि ज्यादा तर मैंने देखा है कि लोगों ने जब भी इस गाने को बजाया है और जिन-जिन के कानों पर एक गाना सुनाए दिया तो इसलिए अच्छा है कि जब आप इसके गानों को द्यान से सुनेंगे एक इस्टूमेंट की आवाज आपको साब सुनाई दूक Oops Charting by कैसे रियोक जरूर किया गया है लेकिन ऐस्टूमेंट-जिक दूक्डूमेंच-ज्च इस पर कहीं से भी हावी होता दिखाई नहीं if जो कि अगर आज के जमाने में अगर आप संगीत पर ध्यान दें कि हमारे भारतिय सिनेमा का संगीत कैचा है तो उसमें बस खाली बस आवाजें सुनाई देती है खासकर को उसको अफमीन करण है कि ऐसा संगीत क्यों हो गया है ऐसा संगित इसली हो गया है कि हमारा जो यूथ है वो सब मैगी बॉय है उसको सब कुछ रेडिमेट चाहिए मेनत नहीं करना चाहता है लेकिन एसे राजा मौली ने इस फिल्म के माध्यम से ये दिखाने के कोशिश की गई है अगर आपके जीवन में सब कुछ रेडिमेट हो जाएगा तो अच्छा नहीं होगा बलकि आपको कुछ भी अच्छा नहीं लेगा इसलिए अगर सिनेमा के पच्छ को देखें कि कौन सा सिनेमा का पच्छ सबसे ज़्यादा मजबूत होता है तो उसकी बात होती है स्टोरी की बाहुबली की स्टोरी बहुत ही अच्छी थी जाए आप पहला पार्ट देखिए जाए आप दूसरा पार्ट देखिए खास करके जब बाहुबली का पहला पार्ट खत्म होता है तो उसमें एक प्रस्णा आता है कि कटपपा ने बाहु वली को आखिर क्यों माता है। ये लोगों को एक साल तक परेसान करता रहा है कि जो शक्स अपनी बाहों में जिस बच्चे को फालता हो और खिलाया हो सिखाया हो पढ़ाया हो हत्यार चलाना सिखाया हो और फिर उसने अपने ही हाथों से उसका कटल करना थी बहुत हैराने वाली बाव लेकिन जैसे ही दूसरा पार्ट रिलीज होता है सारे सवालों के जबाब अपने आप लोग को मिले लगए क्या आदर्स क्योंकि हमारा भारतिय समाज हमेजा आदर्स की बात करता है हमेजा आदर्स वादी समाज जूडता है लेकिन दोस्तों जब भी किसी आइडियल की बात की जाती है वहाँ पने रंकुस्ता अपने आप आ जाता क्योंकि कटपपा ने बाहुबली को इसलिए मारा था क्योंकि राज माता को लगने लगा था कि कहीं न कहीं कि बाहुबली की वज़ा से समाज में कुछ भी संगतियां आ जाएंगी जिससे की राज सत्ता पर कुछ ना कुछ दूस प्रोहा पढ़ेगा और उसका में कारण था सडेंद जैसा कि समाज में होता है सडेंद का सिकार तो हर कोई हो जाता है राम भी हो गये थे सडेंद का सिकार राम ने भी धोबी के कहने पर सीता का परत्याक कर दिया था और इसमें भी सेम कहानी को और सेम सीन को रिपीट किया गया बाहुबली ने भी घर छोड़ दिया था परत्याग कर दिया था माता का और उसी प्रकार से जैसे कि आप महाभारत में देखते हैं कि दुरोपती का चीर हरन होता है उस सीन को भी यहाँ पर कॉपी पेश कर दिया गया यहाँ पर मंदिर में छेड़ी जाती है महरानी साहिबा और उसका बदला लेने के लिए अमरेंस आपको गुसा आजाता है और जाके उसका धर काड़ देते हैं उसी प्रकार से महाभारत में भी धीम पहुंचते हैं और उसके सीने को चीर करके और उसका खूल पी जाते हैं चीजें सब कुछ वही थी बस प्रस्तुती करने का तरीका अलग था कि आज का समाज और आज का यूथ उससे करेंट कैसा है मैं तो बहुत-बहुत सुक्र गुजार हूँ इससराजा मौली का कि उन्होंने ऐसी फिल्म का निर्मान किया जो कि हमारे जितने भी फिल्म-मेकर है उनके लिए हॉलिवूड के लिए एक रास्ता बहुत अच्छा बनाया है अब बात हम ये करते हैं कि आज के जमाने में बाहु बली सिनेमा की क्या प्रसांगिता है क्या ऐसा सिनेमा समय समय पर बनते रहना चाहिए या फिर इतने महेंगे बजट की फिल्म बनाने की कोई जरूत नहीं दीखे अगर आप मुझसे पूछेंगे कि क्या बाहु बली जैसी फिल्मों का निर्मार पोना चाहिए तो मेरा जवाब ही होगा येस मैं तो ये कहूंगा कि बाहु बली जैसी फिल्मों का निर्मार समय समय पर क्या बहुत सारे जितने भी यहां पर हैं जहाए वो बॉली बुड हो जहाए टॉली बुड हो या जितने भी छित्रिय सिनेमा हैं हर किसी को ऐसे फिल्मों का निर्मार करना चाहिए क्योंकि ऐसे फिल्मों का जब निर्मान होगा तो जब भी भारतिय सिनेमा के इतिहास का जिक्र होगा, वो स्रोणी मच्छों में जिक्र होगा इतिहास अपने आपको स्वयम दोहराएगा और याद भी रखा जाएगा लेकिन आज जो भारतिय समाज जिन चीजों से जूज रहा है वो सबसे बड़ा है परिवार क्योंकि एक बेटा अपनी मां के लिए कुछ ने कर पा रहा है उसका में कारण है टेकनोलोजी और उस टेकनोलोजी के कारण परिवार बाद टूट रहा है तो ऐसी फिल्मों कर जब भी निर्मान होता है यह दिखाया जाता है कि परिवार जो है कितना अहदता है जब भी परिवार टूटता है और सिर्फ एक विनाश का काराण हुटा और हाथों में कुछ मिलता नहीं तो मेरे कहने कमने सिर्फ यह नहीं है कि आप सिर्फ परिवार को लेकर ही फिल्में बनाईए प्रेम को लेकर ही फिल्में बनाईए हर जॉनल की फिल्में बनाईए ऐसी फिल्में बनाने की कोशिश बहुत सारे लोग कर रहे हैं जैसे कि अगर प्रेंज सब फिल्मों के बारे में आ रही है हम सब के बीचे कुछ उत्रुता बठती चली जा रही है लेकिन बात यहां भारत और तारा जी की नहीं बात हम कर रहे हैं बाहु बली की आखिर बाहु बली जो सिनेमा है उसका वेफेक्स इतना महान क्यों था उसके पीछे लोगो सिर्फ उस फिल्म के हीरो, हीरोईन या फिर इसके प्राइटर, मुजिसियन इन सब के जर्य किया जा सकता है हाँ इन सब का योगदार है बहुत इंपॉर्टन लेकिन अगर आप इस फिल्म को देखेंगे इसकी जो क्रू मेंबर्स थे बहुत भारी संख्या में लोग थे एक प्रकार से यह कहा जा सकता है कि इसे जाजा मौली ने इन फिल्मों के माध्यम से एक रोजगार देने की ब्योस्ता की, बहुत सारे लोगों का घर चला था, बहुत सारे कलाकारों ने काम किया था, और एक नई परिभासा और निकल के आई सिनेमा बनाने के लिए भाई, वाक साथ नहीं करोगे ना, तो अच्छी सिनेमा नहीं बनी है, यह यह सज राजा मौली ने ही लोगों को बताया है, और यही कारण है कि हमारे सल्मान खान साथ डर गये है, अपनी फिल्म भारत के लिए वाक्षाप करने लगे, और इनको देखो, अमिर साथ को, सदमे में आ गये हैं, माहा भारत पर बेप स्रीज बनाना चाहते हैं, अब उन्होंने भी एसे राजा मौलीक से ही कह सकते हो कि सलाह लिए, जाकर के चूप चाप बैठ करके एक कमरे में इस की पर काम करना शुरू कर दी है, लेकि मेरा मानना तो यह है कि बाव बली फिल्म क्या थार्ट पार् आप पर ना ही चाहिए, वेसे जो खबरे आ रही है, इसके प्रिकॉल की खबरे आ रही है, प्रिकॉल का दिर्मार किया जा रहा है, वेब स्रीज के माध्यम से दिखाने की कोशिश की जाएगे, यह अच्छी बात है, लेकिन जो मैं देखना चाहता हूं, इसकि मैं देखना बाव बली का तीसरा पार्ट है, कदम नहीं रुकने चाहिए, कहीं ने कहीं इसे राजा मौली थोड़ा सा डर गए है, क्योंकि हमारा जो भारतिये सिनेमा है ना, वो एक संकुचित विचाल धरास है, वो सारी चीजों को एडाप्ट नहीं कर पाता है, वो नकल्ची हो गया ह तो मैं एसे राजा मौली से कहना चाहता हूँ, आप डरिये नहीं, आपके साथ ऐसे ही बहुत सारे सिनेमा प्रेमी हैं, जो आपके साथ खड़े हैं, आपकी बातों को मानेंगे, और आप जब भी बाहु वली थी का रिमार्ट करेंगे, उसे भी लोग अपने दिल से आने का आप इंतजार कर रहे हैं, हम आपके प्रस्नों के उत्तर जानने के लिए बहुत उस्सुक है। बाहु वली ने IPL को कैसे मात दी थी, मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के फिल्मी गलियारे में, कुछ भी कहिए, लेकिन बॉलिवूड तो बॉलिवूड होता है, और आपके बॉलिवूड कीडे ने कभी न कभी तो बाहु वली की बॉलिवूड स्टार वारे में सोचा होगा, वैसे फिल्मी गलियारों में आए दिन इस पर डिसकसन होते ही रहते हैं, और बाहु वली का सबसे दिल्चस्प डिसकसन होता है बाहु वली की बॉलिवूड स्टार कास्ट, अब सबसे पहला नाम होता है प्रभास और सल्मान खान, हाला कि पहले की बात और थी, लेकिन अब सल्मान बाहु वली के किरदार में कैसे लगेंगे पता नहीं, हाला कि लोगों का मानना है कि सल्मान खान से बहतर आपसंस बॉलिवूड के पास बाहु वली रिमेक के लिए है, वैसे तो बाहु वली का बॉलिवूड रिमेक बनना ना के बराबर लेकिन सोचिये की वाकई अगर ऐसी कोई फिल्म बने तो कितनी सांदार होगी प्रभास के किरदार के लिए तो हमारे पास कई आपसंस है वहीं जब बाहुबले रिलीज हुई तभी से लोगों ने इसकी बॉलिवोड इस्टार कास सोच ली थी फिल्म में कैटिना कैपस तभू से लेकर अब से एक बच्चन तक को जगा मिली थी लेकिन अब वक्त बदल चुका है और बॉलिवोड भी हाला कि सुपरस्टार आज भी सलमान खान है और उन्हें लीड रोल से कोई नहीं हटा सकता बाव वली के साथ मिलकर वो 800 करोण का बॉक्स ऑफिस प्लान भी बना चुके हैं वैसे तो यससर राजा मौली 1000 करोण की मावारत की तयारी कर रहे है लेकिन वाकई वो चाहे तो इस स्टार कास के साथ बाव वली का रिमेक बना सकते हैं अगर बाव वली करदार की बात करें तो रितिक रोसन रितिक पौराणी का ओव पिरियड करदार बड़े सांदार ढंक से निभाते हैं एक तरफ जहां उन्होंने जोधागबर में कमाल किया वहीं मोहन जोधरो कैसी भी फिल्म रही हो लेकिन रितिक रोसन फिल्म में ठीक ठाक लग गए थे वैसे भी उनकी फैन फालोईंग सांदार है ऐसे में बाव वली के करदार में रितिक रोसन जान डाल देते अगर आमिर खान को इस रोल के रूप में देखे तो उन्हें हर तरह के करदार में देखा जा चुका है लेकिन ऐसे कभी नहीं देखा गया तो आमिर खान अगर बाव वली का करदार निभाते हैं तो कैसे लगते हैं ये देखना काफि दिल्चस्प होगा वैसे तो सलमान खान सुल्तान है लेकिन जब से बाहवले रिलीज हुई है तब से सब का यही मानना है कि सलमान को चाहे बॉलिवुड का बाहवली कह लो या फिर प्रभास को साउत का सुल्तान दोनों एक ही बात है वैसे भी बीड जैसे फिल्म में सलमान खान अपना पीरियड ड्रामा वाला जलबा दिखा चुके स्रद्धा कपूर स्रद्धा कपूर तमन्ना भातिया के अवंतिका किरदार बाको भी निभालेंगी एक तरफ बागी में उनके इस्टन्स तो लोगों ने देखी लिए हैं वहीं दूसरी तरफ सद्धा कामों का अंदाज में बेहत खूबसूरत लगेगी और बाव वले के साथ उनके भीगे भीगे गाने अनुस्का से ट्थी द्वारा निभाएगे रोल की बात करें तो लोगों का मानना है कि सुराक्षी सिनहा देव सेना के किरदार के लिए परफेक्ट होगी क्योंकि पहला तो वो रितिक रोसं के साथ रोमांस करती हुई सूट कर जाएंगी और फिर उम्र बढ़ने के किरदार में वो भी बाखु भी जमेगी लेकिन कटपा का रोल को निभाएगा अगर ध्यान से देखा जाए तो कटपा के रोल के लिए नसरुदीन साथ फिल्म का सबसे अहम किरदार जिस पर पूरे देश की नजरे है आखिर उसने बाववली को क्यों मारा ये नसरुदीन साथ बड़े अच्छे से समझा लेंगे के बाद आता है एक महत्व पूर्ण करेक्टर शियोगामी सियोगामी के करेक्टर के लिए विद्या बालन से बेहतर कोई और चोईस नहीं हो सकती है वैसे अगर वो ये किरदार नहीं निभाती है तो आपसंस में हमारे पास है अगर विज्जल देव के करेक्टर की बात करें तो इस रोल को अनफम खेर बहुत संजितगी के साथ निभा सकते है उनमें निगेटिव, पोजिटिव और ग्रे हर तरह का स्रेट दिखाई दे जाएगा कालके, असरों के राजा कालके की भूमका में नवाजु दिन सिद्ध की बेहतरी लगेंगे तो दोस्तों, अगर आपको भी बाहवली की काश्ट के कुछ आइडिया हो तो हमें नीचे कमेंट बाक्स में जरूर बताएं आजा मौले स्टार बाहवली को आज रीज हुए पूरे दो साल हो गए और इन दो सालों में भी फिल्म किया दें, आज तक ताजा है चाहे वो प्रभास का किरदार अमरेंदर बाहवली हो या फिर राणा दगुपाती का किरदार भल्लाल देव फिल्म के दो साल पूरे होने की खुसी में फिल्म के ट्वीटर हैंडिल से एक सान्दार ट्वीट किया गया था बाहवली को पूरा होए दो साल हो चुके है देने के लिए वैसे हिंदी सिनेमा में भी बाहवली ने काफी मिथक तोड़ी थी फिल्मों के लिए IPL सीजन ठंडा माना जाता है और इस दोरान लोग मैज देखना पसंद करते हैं फिल्मे नहीं लेकिन बाहवली ने साबित किया कि लोग फिल्मे भी देखते हैं और तावर देखते हैं बासरते फिल्मे देखने लायक हो तो बाहवली को फेस्टिवल के बिना रिलीज किया गया था अक्सर देखा गया है सलमान खान की ईद और शारुक खान की दिवाली आमिर खान का किस्मस और जो बचे वो अक्षे कुमार रितिक रोसन का इन सब चक्कर में प्राइस्टार नहीं होगा तब तक फिल्म नहीं कमाएगी ऐसा नहीं होता है बावली में तमन्ना छोड़ कर किसी को लोग नहीं जानते थे बलकि राजा मौले भी चाहते थे कि फिल्म में पहचानने हुए चेहरे हो जैसे रितिक रोसन जान इब्राहिम पर ऐसा नहीं हो पाया और सायद अच्छा ही हुआ के बात करते हैं प्रमोशन के बिना भी होता है गुजारा सारुखान रेल से रैस का प्रमोशन कर रहे थे तो अब से बच्चन एक ही दिन में दस सहर जाकर अपनी फिल्में प्रमोट किये इतने ज्यादा प्रमोशन से कुछ नहीं होता बि एक आइटम नम्मर और थोड़ा सा रोमान से फिल्म के लिए काफी नहीं होता फिल्म को कंटेंट चाहिए तब जाकर वो बॉक्स ऑफिस पर टिकती है बिना आइटम सौंग के भी फिल्म हिट होती है ये तो बॉलीबूट जरूर सीख ले इसक्रीन से नहीं दर्शकों से हो हीरो और रोमांस उम्र देख कर किया जाना चाहिए वरना कितना भी सुपर्श्टार हो दर्शक उसे नकार ही देंगे फटा फट नहीं बन जाती फिल्में बाववली पांच साल में बनी यहां प्रेम रतन धनपायो का स्रील जरा सा खिचा था कि आफ़त हो गई थी हमारे हा चालिस दिन में फिल्म मिट्टा लेने की परंपरा है क्योंकि कई स्टार्ज की फीस भी हर दिन के हिसाब से होती है ऐसे में अच्छी फिल्में कहां से बनेंगी जो टिकता है जो बॉक्स ऑफिस पर दस दिन तक टिका रहा वही विका है यहां पर उल्टा होता है शुरू के दर्सक वक्त देखना चाहता है तीन दिन में 100 करों अगर फिल्म ने तीन दिन में 100 करों कमा लिया तो वो ब्लॉक बास्टर है यहां बाह बली ने 4 दिन तक लगातार 100 करों कमाया डारेक्टर वो ही जो हीरो मनभाए हमारे हैं एक्टर अपना डारेक्टर ढून लेता है जैसे कि सलमान ने टाइगर सिक्वल के लिए अपने सुल्तान डारेक्टर को फाइनल कर लिया जबकि एक था टाइगर कवीर खान की कहानी है जो दिमाग से काफी सक्चम है और जो मानते हैं कि सिक्वल ऐसे हवा में नहीं बन जाते एक फिल्म का हवा किसी फिल्म का इतना हवा नहीं बनाना चाहिए कि उसकी हवा निकल जाए जैसे कि हीरो रिमेक को सलमान ने प्रमोट कर कि फिल्म की जान निकाल दी सिक्वल मतलब सिक्वल भाया सेधी सी बात है सिक्वल मतलब सिक्वल होता है और वह काएदे से प्लान बनाने के बाद ही बनाया जाता है बाव वली टू ने बॉली वुड के उन सभी ठोस नियम की ऐसी की तैसी कर दी थी वो नियम जो थे तो फरजी पर जिनका पालन बॉली वुड हाथ मेर धोकर करता था फिल्म चल जाए या ना चले इन नियमों को बदलने के कोशिस किसी नहीं की लेकिन बाव वली टू ने एक एक दिन एक एक नियम की धज्या उड़ा दी और बॉली वुड को सोचने की जरुवत पड़ गई कि क्या वाकई ये नियम किसी काम के थे धीरे धीरे बॉली वुड में अब ये सारे नियम बदले जा रहे हैं धूस्तों आज के लिए बस इतना ही, आप हमें कमेट करके बताएए क्या आप बाववली टूरी का रिमेट करवाना चाहते हैं या नहीं या फिर नए सुरे से बाववली टूरी की कहानिका आप इंतजार कर रहे हैं हम आपके प्रस्णों के उत्तर जानने के लिए बहुत उस्सुक है क्या राजा मौली बना रहे बाववली 3? कैसी होगी बाववली 3 की कहानी? बाववली 2 फिल्म में वो कौन सी गलतियां हैं जिन पर आपकी नजर नहीं गई आपका स्वागत करते हैं बॉले गराथ के फिल्मी गल्यारे में बाववली एक ऐसी फिल्म बन गई है जिसकी कमाई के आगे किसी भी फिल्म के टिकने की कोई गुंजाईस नहीं वो बाववली की कहानी हो या फिर इसका स्टार कास्ट इसने लोगों को अपना दिवाना बना दिया बाववली इकलोती ऐसे फिल्म है जिसने रिलीज से पहले और रिलीज के बाद कई रिकार्ड्स अपने नाम किये बाव वली के निर्देशक ने गोस्रा की है कि भले ही बाव वली की कहानी बड़े पड़ते पर खत्म हो जाए पर इसकी दुनिया का कभी अंत नहीं होगा ये होगी बाहवली थिरी की कहानी बताया जा रहा है कि बाहवली के बाद अब बाहवली थिरी भी बनने चा रही ये बात हम नहीं कह रहे हैं बलकि फिल्मी गलियारों में ऐसी ख़बर आ रही है और ऐसा कहा जा रहा है कि बाहवली थिरी बनने का एलान खुद राजा मौली न पिता पिचल देव की कहानी को फिल्माएंगे ये फिल्म बाववली स्रीज का प्रिक्वल होगी जिसमें बाववली के जर्म से पहले की कहानी बताई जाएगी इंटर्व्यू के दरार राजा मौली ने इस बारे में बात करते हुए कहा था कि बाववली की कहानी को और नहीं इसके बारे में इसे राजा मौली ने कुछ नहीं कहा। बाववली 2 फिल्म आई, ये भी पता लग गया कि बाववली को कटपा ने मिस कॉल का जवाब ना देने पर मारा। बाववली सी जुड़ी छोटी सी छोटी डिटेल अब आपके पास है। काल के के बेटे का असल जिन्दगी में किस स्कूल में एडिविशन हुआ है। से लेकर ये तक पता है कि तवन्ना सेट पर दही जलेबी में नीमूर निचोड़ कर खाती थी। ये इस फिल्म में जनता के इंटरेस्ट की हद है। साड़ी तक आगई है बाववली प्रिंट की। और तो और बंगला देश से 40 जने फिल्म देखने इंडिया आये चार्टर प्ले से। तो समझ रहे हैं आप रेरा खिचा है फिल्म का, कमाई का तो पूछो नहीं। अब ऐसे में लोग आगे आये हैं फिल्म की गलतियां लेकर, यूटूब से लेकर सोचल मीडिया तक फिल्म में जो गलतियां और खामिया है या नहीं है, वो बताई जा रही है। सोता हुआ जूनियर हार्टेस्ट, टेलर में भी आपने ये सीन देखा होगा, तीसरी चौती लाइन में खड़े एक आदमी की आँके, दिखा कर कहा जा रहा है कि शूटिंग के वक्त ये आदमी सो गया, ये बड़ा फरजी फैट, किसी एक फ्रेम में उसकी आँक बंद हो गई, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सो रहा, आप उसके आगे पीछे के पलों को देखिए, वो बाकाईदा खाड़ा है और जाक रहा है, गदा पढ़ने से पहले ही फर्स टूट गए, ये क्लाइमेस का सीन है, जहां बाव वली के बेटे और भलाल के लड़ाई हो रही है, दिखाया ये गया कि भलाल अपनी गदा से उसे मार रहा और उसके जोर से फर्स तक टूट गया, लेकिन एफेक्ट लगाने में गलती हो गई, और गदा पढ़ने से पहले ही फर्स टूट गया, ये सही गलती पकड़ी गई है, लेकिन फिल्म देखते वक्त आप उतेजना औ और तेजी में ये चीज मिस कर देते हैं, तीसरी गलती, एक वार से चार आदमी उड़ गए, बिना चोट खाए ही, एक सीन में जंगल में एक पालकी गुजरती है, डाकू उसे लूटने को होते हैं, लेकिन अंदर से देव सेना निकलाती है, और डाकू को चित कर देती है, लडाई करती हुए तलवार चलाती है, और डाकू ये जा वो जा के हाल में उड़ने लगते, लेकिन सीन देखा जाए तो पता लगता है कि बिना तलवार चुए ही तीन डाकू उड़ने थे, ये तो दोस्त कुछ भी था, इतना तो कर लेते कि सब को एक एक रत्ती तलवार देखा देखा इसके बारे में कहा गया है कि जब कटप्वा ने बाव वली को तलवार मारी तो वहां तीर और एक डेट बाड़ी पड़ी थी, पर अगले ही सीन में वो कहा गयी, ये फालतू का मीन मेक निकालना है, जाओ पिक्चर देखके आओ आ, अरे एक बार पिक्चर द तो तुम्हारे लिए डेट बाड़ी क्या कालके लेके आएगा, तो इस गलती बिना पूश के तीर, तीर के दो हिस्से होते, एक नोग, दूसरा पिछला सीरा, एक वीडियो में दावा किया गया है कि इस सीन में तीर का पिछला सीरा गायब है, यार फ्लीज, कुछ सलीके का लाओ, फिर से वह ये एक फ्रेम देख के बाद कह दी, वो जिस एंगिल से तीर आ रहा है, नहीं दिख रहा है पिछला सीरा, बाकि अगल बगल हजार तीर है, सम में पूश दिख रही है, लोग इतने बुद्धू भी नहीं है कि जिस तीर को दिखा रहे हैं, उसमें ही गलत लेकिन एक महला और होनी थी, भालाल की बीबी, आपको भाद्रा याद है न, हरे वो जिसका अगला सीवा यानि बाव वली का बेटा पिछली जनम में ही काट लेता है, उसकी मा का उन थी, इस फिल्म में भी देव सेना और भालाल की पूरी नफरत दिखाई गई, लेकिन ये जिक्र तक नहीं आया है कि भालाल की साधी कि से हुई, बाव वली को कटपा ने क्यों मारा, के बाद यही सवाल तो इस बार नया जोग बना है, कि भालाल की बीबी आखिर थी कौन, ये इस बार का बड़ा लोच है, जादा नहीं बताएंगे, लेकिन धाल का फिल्म में फिस्बूक पर ये दावा कर रहे हैं कि ये सीन कहीं देखा हुआ या कॉपी किया हुगया है, दरसाल ये सीन टेलर में तीरों के एक स्विक्वेंस के साथ आता है, जिसकी वज़ा से कैप्टन अमेरिका सिविल वार का वो सीन बरबस सी याद आता है, जिसमें एंट मैं हॉक काई के तीर पर सबारी करता है, माले ये सीन कहीं से कॉपी नहीं किया गया, बस एक सा होने के कारण थोड़ा उस जैसा लगता है, कहां है बेई, हरे यार, हम बोलते बोलते और आप सुनते सुनते, ये भी भूल गए, साथ नम्मर पर कुछ है ही नहीं यार, तो आप हमें कम करती सिनेमा विस अस्तर पर आराम से अपनी उपस्तती दर्ज करा सकता है, आज के लिए बस इतना ही बाहवली को बॉलिवूड कर्ट फिलों में क्यों सामिल किया गया है, हलो दोस्तों, मैं डाक्टर रमेंदर शकरवर्टी, आप सभी का स्वागत करता हूँ बॉलिगराज के गल्यारे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ, एसेज राजा मौली के फिल्म बाहवली के बारे में जब भी बाहवली का जिक्र होता है, भारतिय सन्यमा का रास्ता हॉलिवूड की और साब दिखाई देता है क्योंकि एसेज राजा मौली एक ऐसे निर्माता और निर्देसक थे जिन्हों ने हौलिवूड की और एक रास्ता बनाया अपने इस फिल्म के माध्यम से क्योंकि इस फिल्म में बहुत सारी ऐसी बाते थे जो लोगों को प्रेद करती हैं हॉलिवड लेवल की फिल्में बनाने के लिए चाहे इस फिल्म के पात्र को लिया जाए चाहे इस फिल्म की स्टोरी को लिया जाए या इस फिल्म के बेफेक्स को लिया जाए यह सारी बाते जो थी वो सब हॉलिवुड फिल्मों में आप आसानी से देख सकते हैं अगर हम बाहुवली की स्टोरी की बात करते हैं तो बाहुवली की स्टोरी थी वो हमारे महाकाब रामायड और महाभारत से प्रेवी थी और बाहवली के जो पात्र भी थी वो सारे पात्र रामायर और महाभारत से ही दिये गए थी अगर सबसे पहले हम बात करते हैं कि बाहवली का जो लीड फिरो यानि कि अम्रेद बाहवली अम्रेद बाहवली को रामायर के राम से क्यों प्रेरित किया गया थी बेसिकलिए अगर आप चारों तरफ देखते हैं तो हमारे देश का जो समाजिक प्रदेश है वो बदल रहा है सताय तूट रहें समाजिक विसंगती आ गए तो क्योंकि सिनेमा जो होता है वो समाज का आइना होता है और शिनेमा के माध्यम से बहुत सारे निर्देसा के ये समजाने की कोशिस करते हैं कि किस प्रकार से समाज को एक जिसा दीडा सा रामायार में ये दिखाने की कोशिस की गई थी कि एक बेटा आपने बाप का कहना कितना मालता है और बाहु बली में ये दिखाने के कोशिस की गई है कि एक बेटा अपने मां का कितना कहना मनता है दोरों चीजे एक ही है बस समय बदला है क्योंकि उस समय की जो सत्ता थी वो फुर्सों के हाथ में थी और आज की जो सत्ता है क्योंकि हर कोई चाहता है नार्य अंदोलन को एक प्रकार से सम्मान देना चारता है बूमेन इंपॉर्मेंट की बात करता है तो बाहु बली फिल्म में एसे राजा मौली ने एक बूमेन इंपॉर्मेंट की बात की और दिखाने का भी कोशिश किया गया है कि एक बूमिन किस प्रकार से पुरुष को कहां से कहां पहुंचा देती है। हाँ, क्योंकि राजसत्ता की कहानी थी, इसके थोड़ा-थोड़ा कहीं-कहीं पर उसे निरंकुस दिखाये गया है। अब अगर इसमें दूसरे पात्र की बात गिया जाए, कि महाभारत का जो सकुनी था और इस बाहवली का जो खनलायक था, दोनों में समानता हैं उस पात्र से प्रेरित था। और महाभारत का जो भीष्म था और ये बाहवली का जो कटपा था, दोनों में समानता हैं, उदर महाभारत का भेष्म पूरा जीवन सिंगासन की रच्छा करते हुए, बिना साधी किये हुए, अपना संपूर जीवन ने उच्छार कर देता है। इदर बाहवली का कटपा भी बिना साधी किये हुए, अपना सब कुछ राज माता के लिए, बाहवली के लिए, सब कुछ नुच होर कर देता है। बस आज की तारीक में बाहवली को प्रिजिंट किया गया था, कि जिससे दर्सक वर्क अपने आपको करनेट करते हैं। और अगर बात की जाए कि बाहवली की पठकता इतनी अच्छी क्यों है। क्योंकि जब तक किसी फिल्म की पठकता अच्छी नहीं होगी, तब तक आप किसी अच्छे सिनेमा का निर्मार्ट कर ही नहीं सकते हैं। खास करके SS राजा मौली ने इस फिल्म की पढ़कता लिखने में बहुत समय लिया था आखिरकार बाउख बली जो फिल्म है वो आज के समय की जो फिल्में हैं उनसे अलग क्यों माने गाते हैं में कारान था कि इस फिल्म का जो स्ट्रीन प्ले ऐसे जाजा मौली और उनके पिता दोनों ने मिलकर के लिखी क्योंकि जब किसी फिल्म का स्ट्रीन प्ले बहुत अच्छा होता है तो निर्देशक के लिए बहुत अच्छा हो जाता है उस फिल्म की कहानी को सूट करना और सबसे बड़ी बात क्या थी इस फिल्म का कॉंसेप्ट क्योंकि भारती यह जो समाज है वो आज भी अपने उस परिवार में ही जिन्दा रहना चाहता है बिसिकली अपनी एक कॉम्मिनटी में जीता है इस फिल्म में भी एक कॉम्मिनटी के जरिये ही उस चीज़ को दिखाने के कोशिस की गई बेसिकली जो बाहुबली है वो बाहुबली को इसमें सिर्फ एक राजा के रूप में नहीं दिखाया गया है इस प्रकार से दिखाया गया है कि जो बाहुबली है कि यूज किया गया है तब एससर राजा मौली ने अपने एक साक्षातकार में इसकी सफाई दी थी कि हम बाहुबली सब्द जो यूज कर रहे हैं वो सिर्फ एक सब्द नहीं होगा बल्कि उसका अपना एक सम्मान होगा और वो पूजनिये होगा तब कहीं जाकर के जैन विच होता है वो परिवार के क्लैस से उबजी हुए कि किस प्रकार से भाई भाई का बत करता है और यही चीज आपको बाहुबली में असपश्च रूप से दिखाई देती है जब आप बाहुबली सिनेमा देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह सारी जो घटनाएं है न वो आपक करती है किस प्रकार से एक भाई दूसरे भाई से दोईस करता किस प्रकार से एक मान उसके दोनों बेटे हैं लेकिन एक यह को जब प्यार करती हैं और सबसे अच्छी बात यह ती कि इसमें जो फ्रेम पसंग दिखाया गया है, एक ऐसी नारी को दिखाया गया है, कि वो नारी कहती है, कि हमारी खुद की अपनी एक आइडेंटी है, हम किसी ऐसे इंसान से साधी नहीं करेंगे, जिस की माँ चाहती ही, उसके लिए कि मतलब उठाक रखे लाओ और हमारे बेटे के साथ साधी कर उसने कुछ चीज को नकार दिया और दूसरा इस फिल्म का जो बहुत मेर्म पहलू है कि उन परसंगों को जिन परसंगों की बात हमारे भगवान स्री कृष्ट जी करते हैं किस प्रकार से प्रेम किया उस प्रेम की प्रकाष्टा को किस प्रकार से प्रदर्शित किया जाए इस फिल्म में भी दिखाया गया अक्सर जो कि हमारे भारतिये सिनेवा में दिखाया जाता है कि एक गरीब इंसान एक अमीर करन्या से कैसे प्यार करता है उसी चीज को इसमें भी भी कॉपी पेस्ट कि इस फिल्म का जो नायक है जब रादी से प्यार करता है तो से पता नहीं होता है उस रादी को कि ये जो नायक है ये जो अमरेंदर है तो किसी सी देश का राजकुमान नहीं ही ये बाद में ख informative ताहेरा और जो कि आज की भी कहानियों में सारी चीजें बिद्दमान ये सिर्फ इसलिए डाला गया है कि फिल्म में खोड़ी सी रोचक्ता बनी गया है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस फिल्म में जिन जिन हत्यारों को इस्तिमाल किया गया है उन सारे हत्यारों का निर तो कह सकते हैं कि सिनेमा का जो क्राप्ट होता है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलता है, कि किसी भी फिल्म का क्राप्ट कैसे होना चाहिए, क्योंकि एक निर्देशक की जो सोच होती है न, वो सिनेमा में दिखाई देती है, जैसे कि आप बात करते हैं कि इससे पहले, बाव बली से पहले कौन सी भव फिल्म थी तो बाव बली से पहले हमारे हिंदी सिनेवा में सोले को सबसे बड़ी भव फिल्म माना जाता है जिसकी स्क्रिप लखी थी सलीम जाबेद, क्योंकि उस फिल्म को भी एक कल्ट फिल्म ही कहा जाता है, क्योंकि उसका जाय ओख खनायक हो, अगर हम सोले से और बाववली को कंपेर्जन करें तो दोनों कहीं न कहीं समानता अस्परस रूप से दिखाई देती क्योंकि उस फिल्म की जो प्रिष्ट भूमी थी एक ड़कायद पर थी इस फिल्म की जो प्रिष्ट भूमी है वो भी एक ड़कायद है जो राज को हडपना चाहता है बस अंतर थोड़ा सा यह है कि जो सोले की श्टोरी थी वो किसी महा कथा से प्रेदित नहीं है लेकिन बाववली की जो श्टोरी है वो एक महा कथा से प्रेदित नहीं है उसी प्रकार से बाहवली में भी इस फिल्म के क्टालाएं को बहुत पाउरफुल दिखाय गया is चलिये हम बात करते हैं कि इस फिल्म का संगीत इस फिल्म का जो संगीत था बोला जबाब है आज भी जब भी बाहु वली का संगीत कें किसी रेडियो या किसी मोबाईल पर बसता है तो मन करता है बस यहनों पर बढ़ाे क्योंकि बाहु वली का संगीत जो है इतना मदूर है कि कानों को बहुत प्लिये लगता है कि कोई भी संगीत कि जाहें उसका बै ग्राउंड संगीत हो या मेन संगीत हो हर संगीत उसका अच्छा है क्योंकि अगर इसमें जो बार बारे जो गाना बसता है जियो रे जियो बाहु बली वो अपने आप में इतना पाउरफुल है कि हर आदमी के अंदर एक उर्जा पैदा कर देता है ज्यादा तर मैंने देखा है कि लोगों ने जब भी इस गाने को बजाया है और जिन जिन के कानों पर एक गाना सुनाई दिया है वो उनके अंदर की जो अंतरात्मा है वो अपने आप में प्रफुलित हो जाते हैं और खास करके इसका संगीत पच इसलिए अच्छा है कि जब आप इसके गानों को ध्यान से सुनेंगे एक एक इस्टूमेंट की आवाज आपको साब सुनाएंगे इलेक्ट्रानिक मुजिक कैसे रियोग जरूर किया गया है लेकिन इलेक्ट्रानिक मुजिक जो इस्टूमेंट मुजिक है उस पर कहीं से भी हावी होता दिखाई नहीं ज्योंकि अगर आज के जमाने में अगर आप संगीत पर ध्यान दें कि हमारे भारतिय स्नेमा का संगीत कैचा है तो उसमें बस खाली बस आवाजें सुनाई देती है खास करको उसका भी इनकार है कि ऐसा संगीत क्यों हो गया है ऐसा संगित इसलिए हो गया है कि हमारा जो यूथ है वो सब मैगी बॉय है उसको सब कुछ रेडिमेट चाहिए मेनत नहीं करना चाहता है लेकिन एसेज राजा मौली ने इस फिल्म के माध्यम से ये दिखाने के कोशिश की गई है कि अगर आपके जैयोन में सब कुछ रेडिमेट हो जाएगा तो अच्छा नहीं होगा बलकि आपको कुछ भी अच्छा नहीं लेगा इसलिए अगर स्नेमा के पच्छ को देखें कि काॉन सा स्नेमा का पच्छ सब से ज़धा मजबूत होता तो उसकी बात होती है इस्टोरी की बाहु बली की स्टोरी बहुत ही अच्छी थी जाए आप पहला पार्ट देखिए जाए आप दूसरा पार्ट देखिए खास करके जब बाहुबली का पहला पार्ट खत्व होता है उसमें एक प्रस्न आता है कि कटपा ने बाहुबली को आखे क्यों माता है ये लोगों को एक साल तक परिशान करता रहा है कि जो शक्स अपनी बाहों में जिस बच्चे को पालता हो और खिलाया हो, सिखाया हो, पढ़ाया हो, हत्यार चलाना सिखाया हो और फिर उसने अपने ही हाथों से उसका कट लगा थी बहुत हैराने वाली बाहुबली कि जैसे ये दूसरा पार्ट रलीज होता है सारे सवालों के जबाब अपने आप लोगो मिले लगए कि आदर्स, क्योंकि हमारा भारतीय समाज हमेजा आदर्स की बात करता है, हमेजा आदर्स वादी समाज जोड़ता है, लेकिन दोस्तों, जब भी किसी आइडियल की बात की जाती है, वहाँ पने रगन कुस्ता अपने आप आज़ता, क्योंकि कटपपा ने बाहुबली को इसलिए मारा था क्योंकि राज माता को लगने लगा था कि कहीं न कहीं बाहुबली की वज़ा से समाज में कुछ बिसंगतियां आ जाएंगी जिससे की राज सत्ता पर कुछ ना कुछ दूस प्रोहा पड़ेगा और उसका में कारण था सडेंद जैसा कि समाज में होता है सडेंद का सिकार तो हर कोई हो जाता है राम भी हो गए दें सडेंद का सिकार राम ने भी धोबी के कहने पर सिता का परत्याक कर दिया था और इसमें भी सेम कहानी को और सेम सीन को रिपीट किया गया माहुबली ने भी घर छोड़ दिया था परत्याग कर दिया था माता का और उसी प्रकार से जैसे कि आप महाभारत में देखते हैं कि दुरोपती का चीर हर होता है उस सीन को भी यहाँ पर कॉपी पेश कर दिया गया यहाँ पर मंदिर में छेड़ी जाती है महारानी साहिबा और उसका बदला लेने के लिए अम्रेंस आपको गुसा आजाता है और जाके उसका धर काड़ देए उसी प्रकार से महाभारत में भी धीम पहुंचते हैं और उसके सीने को चीर करके और उसका खूल की जाते हैं चीजें सब कुछ वही थी बस प्रस्तुती करने का तरीका अलग तो कि आज का समाज और आज का यूथ इससे करेंट कैसा है मैं तो बहुत-बहुत सुक्र गुजार हूं इससे राजा मौली का उन्होंने ऐसी फिल्म का निर्मा कर उनके लिए हॉलिवड के लिए एक रास्ता बहुत अच्छा बनाया है अब बात हम यह करते हैं कि आज के जमाने में बाहु बली सिनेमा की क्या प्रसाणिता है या ऐसा सिनेमा समय समय पर बनते रहना चाहिए या फिर इतने महेंगे बजट की फिल्म बनाने की कोई जरू कि मैं तो यह कहूंगा कि बाहु बली जैसी फिल्मों का निर्मा समय समय पर क्या बहुत सारे जितने भी यहां पर हैं जहाए वह बॉली बुड हो जहाए टॉली बुड हो या जितने भी छित्रिय सिनेमा हैं हर किसी को ऐसे फिल्मों का निर्मार करना चाहिए क्योंकि ऐसे का जब निर्मार होगा तो जब भी भारतिय सिनेमा के इतिहास का जिक्र होगा वो सोड़ी मच्छों में जिक्र होगे इतिहास अपने आपको स्वयम दोहराएगा और याद भी रखा जाएगा लेकिन आज जो भारतिय समाज जिन चीजों से जूज रहा है वो सबसे बड़ा है परिवार क्योंकि एक बेटा अपने मां की रख के लिए कुछ नहीं कर पा रहा है उसका में कारण है टेकनोलोगी और उस टेकनोलोजी के कारण परिवार वार तूट रहा है तो ऐसी फिल्मों को जब भी निर्मान होता है उसमें यह दिखाया जाता है कि परिवार जो है कितना अहम होता है जब भी परिवार तूटता है सिर्फ एक बिनाज का कारण होता है और हाथों में कुछ मिलता नहीं दो मेरे कहने क not cent फिर यह नहीं जी आप सिर्डवार को लेकर फिल्मिन मना安全 सभ माना रहें जो कि बना रहारों जीसे कि आप अबम नाने की कोशिस बहुत सारी लोग कर रहें जैसे कि आज जीसे किे बैक्ड थैप तानाजी मना रहें सलमान खान भारत बना रहें यह सारी फिल्म है जो कि बॉक्स ऑफिन बहुत अच्छा प्रद्रसन करेंगी जैसे जैसे खबरें इन सब फिल्मों के बारे में आ रही है हम सब के बीचे एक उत्रुक्ता बखती चली जा रही है लेकिन बात यहां भारत और ताना जी की नहीं बात हम कर रहे हैं बाहु बली कि आखिर बाहु बली जो सिनेमा है उसका डेफेक्स इतना महान क्यों था उसके पीछे लोगों की बहनता क्योंकि यह पहली फिल्म की जिसके जर्ये क्रू मिंबर इंपॉर्टेंट हो जाता है क्या किसी फिल्म का निर्मार सिर्फ उस फिल्म के हीरो, हीरोईन या फिर इसके अप्राइटर, मुजिसियन, इन सब के जर्ये किया जा सकता है हाँ, इन सब का योगदान है बहुत इंपॉर्टेंट लेकिन, अगर आप इस फिल्म को देखेंगे इसके जो क्रू मिंबर्स थे, बहुत भारी संख्या में लोग थे एक प्रकार से, ये कहा जा सकता है, कि एसस राजा मौली ने इन फिल्मों के माध्यम से, एक रोजगार देने की ब्योसा की बहुत सारे लोगों का घर चला थे, बहुत सारे कलाकारों ने काम किया थे और एक नई परिभासा और निकल के आई, सिनेमा बनाने के लिए भाई, वाक्षाप करना जोरी पड़ता है अगर आप वाक्षाप नहीं करोगे ना, तो अच्छी सिनेमा नहीं बने ये ये एसस राजा मौली ने ही लोगों को बताया है और यही कारण है कि हमारे सल्मान खान साब डर गए है, अपनी फिल्म भारत के लिए वक्षाप करने लगे है और इनको देखो, अमिर साब को, सदमे में आ गए है, माँ भारत पर बेप स्रीज बनाना चाहते है अब उन्होंने भी एसस राजा मौलीक से ही कह सकते हैं कि सलाह लिए, जाकर के चूप चाप बैट गरके एक कमरे में इस फिर पर काम करना सुरू कर दी है लेकि मेरा मानना तो यह है कि बाउबली फिल्म क्या क्या थार्ट पार्ट बनना चाहिए या नहीं बाउबली फिल्म का थार्ट पार्ट बनना ही चाहिए वैसे जो खबरे आ रही है, इसके फिक्कॉल की खबरे आ रही है प्रिकॉल का निर्मार किया जा रहा है, बेब स्रीच के माध्यम से दिखाने की कोशिश की जाएगी, ये अच्छी बात है, लेकिन जो मैं देखना चाहता हूँ, इसलिए मैं देखना चाहता हूँ, बाह बली का तीसरा पार्ट है, कदम नहीं रुकने चाहिए, कहीं नहीं कही है, तो मैं ऐसलिए मौली से कहना चाहता हूँ, आप डरिये नहीं, आपके साथ ऐसे ही बहुत सारे सिनेमा प्रेमी हैं, जो आपके साथ खड़े हैं, आपकी बातों को मानेंगे, और आप जब भी बाहु बली तरीका निर्मार करेंगे, उससे भी लोग अपने दिल से लगा हैं, तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, आप हमें कमेंट करके ये बताइए, क्या बाहु बली तरीका निर्मार होना चाहिए या नहीं, भन्यवार। बाहु बली तरीका निर्मार करेंगे, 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 बाहु बली तरीका निर्मार अलंट दिखाया गया था लेकिन उनके पिता अब बिजाल देव कारें देखा जये तो बीजाल देव कियोंकि उन्होंने ही तो सारे इसे भी रस ही इससे यह तो फाни Championship बला लेंगे लिए बिजाल देव किसी भी हध तक जासके मिसे अपने बेटे की मौत का बदला लेते नजर आएं कटपा जो की बेहत वफादार इंसान है उनके जीवन के बारे में फिल्म में जादा कुछ बताया नहीं गया है सिर्फ इतना बताया गया है कि उनके पूरवजों के बचन के कारण वो हमेशा गुलाम ही रहेंगे तो यह तो अपने आप में ही सोचने की बात कि ऐसा क्या हुआ होगा कि वो इतने वफादार है और अगर कल को उन्हें कुछ हो जाता है तो महेश मती और बाहुबली कैसे सही सलामत रहेंगे क्योंकि फिल्म में दिखाया गया है कि जब तक कटपा बाहुबली के साथ है तब तक बाहुबली को कोई नहीं मार सकता है बाहुबली के थर्ड पार्ट में इसलिए कटपा की जीवनी को भी दिखाया जा सकता है अगर आपको याद हो कि बाहुबली तब बेगिनिंग में कटपा का सामना काबुल के शेख असलंग खान से होता है जो कटपा की वफादारी को देख कर उन्हें कहते हैं कि अगर कभी भी जरूरत पड़े तो भूलना नहीं कि आपका कोई दोस्त भी है ये रोल फिल्म में सुदीप ने प्ले किया था तो हो सकता है कि सीन को इसी वज़े से रखा गया हो कि थर्ड पार्ट में इससे एक नहीं कहानी जोड़ी जाए और वैसे भी सुदीप खुद में ही एक बहुत ही मशूर और उम्दा आक्टर भी है फिल्म में दिखाया गया था कि शिवा भलाल देव के बेटे को मार देते हैं लेकिन फिल्म में भलाल देव की बीवी को कहीं नहीं दिखाया गया तो हो सकता है कि भलाल देव का कोई और बेटा या फिर बेटी हो जो की बाहुबली से अपने पिता की मौत का बतला लेने के लिए आए बाहुबली के डाइरेक्टर एसेस राजा मूली ने खुलासा किया है कि फिल्म का थर्ड पार्ट जरूर बनेगा लेकिन वो तभी बनेगा जब उनके पिता केवी विजेंदर प्रसाद उसकी स्क्रिप्ट लिखेंगे जिन्होंने पहले दो भावो की स्क्रिप्ट भी लिखी थी ऐसेस राजा मूली ने कहा कि वो जानते हैं कि फैंस बाहुबली के नाम से ही फिल्म देखने आ जाएगी लेकिन वो ऐसा नहीं चाते है, वो फैंस के साथ अनेस्ट रहकर एक लाजवाब फिल्म प्रस्तूत करना चाते है तो दोस्तों हम यहीं पर आपसे विदा लेते हैं देखते रहे हैं बॉलिग्राज शूडियोज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूने और अगर आपकी कुछ सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे बेज़ी ज़क बूच सकते हैं बाहु बली के प्रिकुल की कहानी क्या है क्या बाहु बली की तरह एंटर्टेंडमेंट की सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाएगी कैसे बाहु बली ने दक्षर के फिल्म रिर्माताओं के मन में लालज भर दिया भलाल देव और अमरेंदर बाहु बली के पुत्र महिंदर बाहु बली के बीच कितने सालोबाद युद्ध होता है नमस्कार दोस्तों मैं अवद और आप सभी का स्वागत है अमारे चैनल बॉली ग्रड स्टूडियोस की एक और नई अपडेट में एक और बाहु बली तैयार 2018 का सबसे बड़ा धमाका इंदिन और बॉलीवुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस चर्चा है ऐसे में एक बार फिर से भारतीय सिनिमा की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक बाहु बली सुर्खियों में है इस फिल्म का प्रिक्वल बनने जा रहा है हाली में प्रिक्वल की कास्ट भी फाइनल कर दी गई है बाहु बली के ये प्रिक्वल डिजिटल प्लेटफर्म पर रिलीज होगी और ये डिजिटल प्लेटफर्म होगा नैटफ्लिक्स वही इस prequel में एक दिवचस्ट ट्विस्ट है जो दर्शकों के लिए वाके ही हैरान कर देने वाला होगा बाहु वली के prequel सीरीज में रिलीस किया जाएगा और ये ट्विस्ट है कि इसमें बाहु वली के बजाए शिव गामी देवी की कहनी दिखाई जाएगी ये सीरीज महिस मती सामराज की महरानी शिव गामी के जीवन पर आधारित होगी बॉलीवड में लव सोनिया जैसे स्ट्रॉंग फिल्म से डेब्यू करने वाली एक्ट्रिस मिर्रार थाकुर शिव गामी का किरदार निभाएंगी मेकर्स की माने तो ये कहानी फिल्म की कहानी से पचास साल पीछे की होगी ये सीरीज फैंस को फिल्म के किरदारों के पास्ट में ले जाएगी जिसमें और भी नए किरदार जुडेंगे बाहु वली जैसे ब्लॉंक बस्टर फिल्म को लेकर ऐसा आइडिया काफी दिल्चस्प मालूम होता है ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये सीरीज बाहु वली जैसी सुपर डूपर हिट हो पाएगी क्या बाहु वली की तरह इंटर्टेन्मेंट इंडस्टी के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाएगी तो चलिए इसी बात पर हम आपको आगे बताते हैं बाहु वली दा कंक्लूजन ने बनाई कितने ताबर तो रिकॉर्ड्स सबसे ज्यादा स्क्रीन बाहु वली दुनिया भर में लगभग 9000 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है जो कि किसी भी भारती सिनेमा में बहुत ज्यादा है सबसे बड़ी ओपनिंग बाहु वली ने ओपनिंग डे पर लगभग 95% occupancy दिखाई थी जो कि किसी भी बॉलिवुड फिल्म से कहीं ज्यादा देखे 2017 की सबसे बड़ी ओपनर बाहु वली टू रईस के सारे रिकॉर्ड को बुरी तरह पचाड कर 2017 की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म साबित कुई सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म बाहु वली टू ने ओपनिंग डे पर ही 121 करोड की कमाई कर ली थी सबी भासाओं को मिला कर जो की किसी भी भारती फिल्म से कहीं ज्यादा है सबसे बड़ी हिंदी डब ओपनिंग बहुवली टू की हिंदी डबिंग ने ओपनिंग डे पर 41 करोड की कमाई की जो की किसी भी दूसरी भासा की हिंदी डब इट फिल्म से ज्यादा है सबसे बड़ी तेलगू फिल्म ओपनिंग वाहवली 2 सबसे बड़ी तेलगू फिल्म भी ओपनर भी बन चुकी है तेलगू में फिल्म ने 53 करोड की कमाई की थी तेलकू तमिल मले आलम में सबसे बड़ी ओपनिंग तीन भासां को मिलाकर फिल्म ने 80 करोड का कलेक्शन किया था दूसरे दिन सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म दूसरे दिन सभी भासां को मिलाकर फिल्म ने 102 करोड की कमाई कर ली ये एक ऐसा रिकॉर्ड है जो शाहे भी कोई हिंदुस्तान में तोड सके दूसरे दिन की सबसे ज़्यादा कमाई साल 2017 में दूसरे दिन सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म है बाहुवली 2 अमेरिका में भी टॉप दो दिनों में अमेरिका में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म थी बाहुवली सबसे तेज 200 करोड दो दिनों में 200 करोड कमाने वाली पहली फिल्म है बाहुवली 2 केरल में सबसे जल्दी 10 करोड कमाने वाली फिल्म है बाहुवली सबसे बड़े वीकेंड बाहुवली 2 पहले वीकेंड पर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बन चुकी है बाहुवली 2017 की सबसे बड़े वीकेंड साल साल 2017 की सबसे बड़ी वीकेंड देने वाली फिल्म बन चुकी है बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म बन चुकी है 123 करोड सिंगल डे कमाई बाहुवली 2 सिंगन डेपर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बाहुवली ही है रविवार को फिल्म में 46 करों की कमाई गी थी बाहुवली ने दक्षन के फिल्म निर्माताओं के मन में लालच मर दिया था और ये है वो लालच निर्देशक एस राजा मौली की बहु प्रतिश्चित फिल्म बाहुवली के दो भागों ने कमाई के मामले में सभी भाशाओं में कई रिकॉर्ड भस्त कर दिये थे और यही कारण है कि दक्षन भारत में अब उस तरह की फिल्म बनाने के लिए सबी हाथ पर मार रहे हैं हालनकि ये एक शेत्रिय भाशा की फिल्म थी लेकिन इस फिल्म को जिस भाशा में भी डब किया गया उस भाशा में इस फिल्म में सारे रिकॉर्ड तो उठ दिये जिसके चलते कई निर्माता निर्देशक उनकी फिल्म को बहुवली की स्थर पर शूट कर भारत और विदेश में उसी स्थर पर रिलीज करने की तैयारी कर रहे हैं हाली में रिलीज हुए फिल्म के KGFK ट्रेडर लॉंच वर फिल्म के निर्देशक प्रशाथ नील और अभिनेता यस दोनों का मानना था कि बहुवली और SS राजा मौली ने उन सब के लिए कमाई की नए द्वार खुड़ दिये हैं और उनमें भी हुसला आया है कि वो उनकी फिल्मों का इस्तर बढ़ा बना कर लोगों के सामने ले कर आया है कटपा सत्य राज अपनी कहानी सुनाना जारी रखता है कि किस प्रकास ने बाहुवली प्रभास को मारा कालके से जीतने के बाद महिस्मती में अमरेंद्र बाहुवली को भविश्यका राजा और भलाल देव यानी की राना डगवती को सैनापती खोशित कर दिया जाता है राज्या बिसिक होने से पूर्वी अमरेंद्र की मा शिवगामी रम्या कृष्णन उसके लिए दुलन की तलाश करने लगती है वो अमरेंद्र और कटपा को कहती है कि सामराज की स्थिति और इसके लोगों को समझने के लिए इसका दौरा करें अमरेंद्र को कुंतल सामराज की राजकुमारी और उसकी राजा की बहन देवसेना अनुष्का सेटी से प्यार हो जाता है भल्लाल को पता चलता है कि अमरेंद्र को देवसेना से प्यार हो गया है इसके बाद वो शिवगामी से कहता है कि वो देवसेना से शादी करना चाहता है शिवगामी को इस बारे में पता नहीं होता कि देवसेना से अमरेंद्र प्यार करता है इस कारण वो इसकी शादी देवसेना से कराने का वादा कर देती है जब शिवगामी शादी का प्रस्ताव कुंतल राजी को भेशता है तो दूत उस प्रस्ताव को इस प्रकार लिखता है जैसे किसी घमंडी व्यक्ति ने लिखा है देव सैना इस शादी के प्रस्ताव को कड़े सब्दों के साथ मना कर देती है जब शिवगामी को उसका उतर मिलता है तो वो क्रोध में देवसेना को बंदी बना कर लाने का आदेश देती है कुंतल सामराजी पर पिंजारियों का हमला हो जाता है देवसेना के भाई की साहता से अमरेंद उस हमले को विफल कर देता है और कुंतल को बचा लेता है अमरेंदर उसे कहता है कि वो कौन है और शिवगामी के क्रोंत के भई को दूर करने और उसे अपनी दुलहन बनने ही तू राजी करने की कोशिस करता है जब वो महिसमती पहुंसता है तो उसे गलत हमी का पता चलता है शिवगामी उसे सिंगहासन या देवसेना में से किसी एक को चुनने को बोलती है तो वो देवसेना को चुनता है इस कारण भलाल वहां का राजा बना दिया जाता है और अमरेंद्र को सैना पती पर फिर भी लोगों से ही राजा मानते हैं देवसेना की गोध भराई के लिए अमरेंद्र को भलाल ने सैना पती के कार से चुट्टी देजी थी जिससे वो अपनी पत्नी के साथ रह सके उसी समय देवसेना राजा भलाल के हेर फेर के खिलाब बोलती है और शिवगामी के चुप रहने पर भी सवाल उठाती है इस कारण जगडा शुरू हो जाता है और उन दोनों को महल से बहार कर दिया जाता है वो दोनों बहार के लोगों के बीच खुसी से जिंदगी पिताने लगते हैं पर भलाल फिर से शिवगामी को भड़काता है कि अमरेंद्र उसे मारना चाहता है और यह भी बोलता है कि उसने यह अचalties बॉलती है कि वह संकत में है और उसे अमरेंद्र को मारना है देव सैना भी अपने पच्चे महेंद्र बावली के साथ वहा आती और उसे बारे में पता चलता है शिवगामी महल के बाहर घबरा ही भी को बताती है कि हम्रेंद्र मढ़ चुका और अब उसका पुत्र महेंद्र बहुवली यानिकी प्रभास्त नया राजा होगा इसके बाद भलाल उसके लोग मिलकर देवसेना उसके बच्चे को पकड़ कर कारावास में डालने की कोशिच करते हैं देवसेना अबने बच्चे को सिवगामी को सौप देती है जो कि भागने में सफल रहती है लेकिन देवसेना अपने आपको नहीं बचा पाती है उसे कैद लिए जाता है 25 वर्षवाद भलाल देव और अमरेंद्र बाहुवली के पुत्र महिंद्र बाहुवली में बहेंकर युद्ध होता है और इस युद्ध में भलाल देव की पराजय होती है महिंद्र बाहुवली का राज्च विशेक होता है और महिस्मती का नया राजा बन जाता है तो दोस्तों बाहुबली के आने वाली इन सीरीज में माता शिवगामी के पिछले जीवन को दिखाया जाएगा कि वो एक समान इस्त्री से महिस्मती जैसे सिंगासन की रानी कैसे बनी उनका ये सफर कैसा रहा और इसके बाद बाहु बली के आगे की कहानी को भी दिखाया जाएगा इस प्रीक्वल के जारी टीजर में कोई नहीं जलक तो नहीं देखने को मिली क्योंकि टीजर वीडियो से पहले रिलीज बाहु बली की दोनों फिल्मों में कुछ शॉर्ट्स लिए गये हैं नेट्फलिक्स बाहु बली के पहले सीजन में 9 एपसोड दिखाएगा इसमें बताया जाएगा कि एक पूरा शहर कैसे समराज हमें तबदील हुआ इसके बाद इसका दूसरा सीजन भी रिलीज होगा फिलाल इसकी कास्टिंग और रिलीज डेट के बारे में कोई जानकारी सामने नहीं आई है और नहीं फिलाल इसके जारी होने की कोई सूचना टीजर में दी गई है दोस्तों ये बहुत इस सर्प्राइसिंग हैं हमारे लिए अब देखना ही ये है कि कब रिलीज डेट एनाउसमेंट होती है इसके लिए देखते रहें बॉलिग गाड़ी स्टूडियोज आने वाले इंटरस्टिंग फिल्मों के इंटरस्टिंग फैट्स के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें प्रेस्ट बडल एकन फो और अप्देश अनों चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करें बाहुवली के प्रिकुल की कहानी क्या है? क्या बाहुवली की तरह एंटर्टेन्मेंट के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाईगी? कैसे बाहुवली ने दक्षर के फिल्म रिर्माताओं के मन में लालज भर दिया? भलाल देव और अमरेंद्र बाहुवली के पुत्र महिंद्र बाहुवली के बीच कितने सालों बाद युद्ध होता है? नमस्कार दोस्तों मैं अवद और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्रेड स्टूडियोस की एक और नई अपडेट में एक और बाहुवली तैयार 2018 का सबसे बड़ा धमाका इन दिन और बॉली वुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस्ट चर्चा है ऐसे में एक बार फिर से भारतिय सिनिमा की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक बाहुवली सुर्खियों में हैं इस फिल्म का प्रिक्वल बनने जा रहा है हाली में प्रिक्वल की कास्ट भी फाइनल कर दी गई है बाहुवली के ये प्रिक्वल डिजिटल प्लेटफर्म पर और ये digital platform होगा Netflix वही इस prequel में एक दिव्चस्ट ट्विस्ट है जो दर्शकों के लिए वाएँ हैरान कर देने वाला होगा बाहु वलि के prequel series में रिलीज किया जाएगा और ये twist है कि इसमें बाहु वलि के बजाए शिव गामी देवी की काहनी दिखाई जाएगी ये सीरीज महिस्मती साम्राज की महरानी शिवागामी के जीवन पर आधारित होगी बॉलिवड में लब सोनिया जैसे स्ट्रॉंग फिल्म से डेब्यू करने वाली एक्ट्रिस मिर्णार ठाकुर शिवागामी का किरदार निभाएंगी इसकंदास के किरदार में राह कहानी फिल्म की कहानी से 50 साल पीछी की होगी ये सीरीज फैंस को फिल्म के किरदारों के पास्ट में ले जाएगी जिसमें और भी नए किरदार जुडएंगे बाहुवली जैसे ब्लॉंक बस्टर फिल्म को लेकर ऐसा आइडिया काफी दिल्चस्प मालूम होता है ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये सीरीज बाहुवली जैसी सुपर डूपर हिट हो पाईगी क्या बाहुवली की तरह इंटर्टेन्मेंट इंडस्टी के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाईगी तो चलिए इसी बात पर हम आपको आगे बताते हैं बाहुवली तक कंक्ल प्रतिस्त ओक्यूपेंसी दिखाई थी जो कि किसी भी बॉलिवुड फिल्म से कहीं ज्यादा देखे 2017 की सबसे बड़ी ओपनर बाहुवली तू राइस के सारे रिकॉर्ड्स को बुरी तरह पचाड कर 2017 की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म साबित हुई सबसे बड़ी ओपन 300 करोड बाहुवली टू भारत की सबसे 300 करोड कमाने वाली फिल्म है सबसे बड़ी हिंदी डब ओपनिंग बाहुवली टू की हिंदी डबिंग ने ओपनिंग डे पर 41 करोड की कमाई की जो कि किसी भी दूसरी भासा की हिंदी डबेट फिल्म से ज्यादा है सबसे बड़ी त तेलगु फिल्म विओफ्वन चुकी तेलगु में फिल्मरे 53 करोर की कमारी कि ठी तेलगु तमिल्लमे 102 करोर की कमारी कर ली यह एक ऐसा एक जो शाहिदी को हिंदुस्तान में तोड़ सके दूसरे दिन की सबसे ज़्यादा कमाई साल 2017 में दूसरे दिन सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म है बाहुवली 2 अमेरिका में भी टॉप दो दिनों में अमेरिका में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म थी बाहु वली सबसे तेज 200 करोड दो दिनों में 200 करोड कमाने वाली पहली फिल्म है बाहु वली 2 केरल में सबसे जल्दी 10 करोड सिर्फ केरल में ही सबसे जल्दी 10 करोड कमाने वाली फिल्म है बाहुवली सबसे बड़े वीकेंड बाहुवली टू पहले वीकेंड पर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बन चुकी है बाहुवली 2017 की सबसे बड़ी वीकेंड साल साल 2017 की सबसे बड़ी वीकेंड देने वाली फिल्म बन चुकी है बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म बन चुकी है 123 करोड सिंगल डे कमाई बाहुवली टू सिंगल डे पर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बाहुवली ही है रविवार को फिल्म में 46 करोगी कमाई गी थी बाहुवली ने दक्षन के फिल्म निर्माताओं के मन में लालच भर दिया था और ये है वो लालच निर्देशक एस राजा मौली की बहु प्रतिष्चित फिल्म बहु वली के दो भागों ने कमाई के मामले में सभी भाषाओं में कई रिकॉर्ड धुस्त कर दिये थे और यही कारण है कि दक्षेनद भाषाओं में अब उस तरह की फिल्म बनाने के लिए सबी हाथ प्रमा रहे हैं अललंगी ये एक शेत्रिय भासा की फिल्म थी लेकिन इस फिल्म को जिस भासा में भी डब किया गया उस भासा में इस फिल्म में सारे रिकॉर्ड तो उठ दिये जिसके बाद दक्षिन भारत के कई बड़े निर्माता और निर्देशकों को अन्य भाशा की विशेषकर हिंदी भासी लोगों में डक्षन के भारत की फिल्मों के प्रती कितना प्रेम है इस बात की जानकारी हो पाई और जिसके चलते कई निर्माता निर्देशक उनकी फिल्म को बहुवली की स्थर पर शूट कर भारत और विदेश में उसी इस्थर पर रिलीस करने की तैयारी कर रहे हैं हाली में रिलीज हुए फिल्म के KGF के ट्रेडर लॉंच वर फिल्म के निर्देशक प्रशांत नील और अभिनेता यस दोनों का मानना था कि बाहुवली और SS राजा मौली ने उन सब के लिए कमाई के नए द्वार खुण दिये हैं और उनमें भी हुसला आया है कि वो उनकी फिल्मों का इस्तर बड़ा बना कर लोगों के सामने लेकर आयें इससे वो सर्फ ट्रेड सर्किट्स में मुनाफ़ा कमा सकेंगे फिल्म केजी एफ पाँच भासों में रिलीज होगी और फिल्म दो भागों में रिलीज होगी फिल्म में 70 के दशक के अंदाज में पेश किया गया है फिल्म को बनाने में पूरे 1000 दिन लगे है हालांगि पूरी फिल्म की शूटिंग 1500 से 200 दिनों में ही कर ली गई लेकिन बाकी के दिन पोस्ट प्रोडेक्शन और बाकी के तैयारी में लग गए फिल्म केजी एफ कोलारी के सोने की खांड से जूड़ी कहानी है ये फिल्म क्रिस्मस के मौके पर 21 दिसम्बर को रिलीज हो रही है फिल्म की कहानी को मिताब बच्चन के एंगरी मैन की छवी की तरह दिखाया गया है कटपा सत्य राज अपनी कहानी सुनाना जारी रखता है कि किस प्रकास में बाहु वली प्रभास को मारा कालके से जीतने के बाद महिस्मती में अमरेंद्र बाहवली को भविश्य का राजा और भलाल देव यानी की राना डगुवती को सैनापती घोशित कर दिया जाता है राज जबिशीक होने से पूर्वी अमरेंद्र की मा शिवगामी रम्या कृष्णन उसके लिए दुलन की तलाश करने लगती है वो अमरेंद्र और कटपा को कहती है कि इस सामराज की स्थिति और इसके लोगों को समझने के लिए इसका दौरा करें अम्रेंद्र को कुंतल सामराजी की राजकुमारी और उसकी राजा की बहन देवसेना अनुष्का सेटी से प्यार हो जाता है भल्लाल को पता चलता है कि अम्रेंद्र को देवसेना से प्यार हो गया है इसके बाद वो शिवगामी से कहता है कि वो देवसेना से शादी करना चाहता है शिवगामी को इस बारे में पता नहीं होता कि देवसेना से अमरेंद्र प्यार करता है इस कारण वो उसकी शादी देवसेना से कराने का वादा कर देती है जब शिवगामी शादी का प्रस्ताव कुंतल राजी को भेशता है तो दूत उस प्रस्ताव को इस प्रकार लिखता है जैसे किसी घमंडी व्यक्ति ने लिखा है देव सैना इस शादी के प्रस्ताव को करड़े सब्दों के साथ मना कर देती है जब शिवगामी को उसका उतर मिलता है तो वो क्रोध में देवसेना को बंदी बना कर लाने का आदेश देती है कुंतल सामराजी पर पिंजारियों का हमला हो जाता है देवसेना के भाई की साहता से अमरेंद उस हमले को विफल कर देता है और कुंतल को बचा लेता है अम्रेंदर उसे कहता है कि वो कौन है और शिवगामी के क्रोंत के भय को दूर करने और उसे अपनी दुलहन बनने ही तू राजी करने की कोशिस करता है जब वो महिसमती पहुंसता है तो उसे गलत हमी का पता चलता है शिवगामी उसे सिंगहासन या देवसेना में से किसी एक को चुनने को बोलती है तो वो देवसेना को चुनता है इस कारण भलाल वहां का राजा बना दिया जाता है और अमरेंद्र को सैना पती पर फिर भी लोगों से ही राजा मानते हैं देवसेना की गोध भराई के लिए अमरेंद्र को भलाल ने सैना पती के कार से चुट्टी दे ली थी जिससे वो अपनी पत्नी के साथ रह सके उसी समय देवसेना राजा भलाल के हेर फेर के खिलाब बोलती है और शिवगामी के चुप रहने पर भी सवाल उठाती है इस कारण जगडा शुरू हो जाता है और उन दोनों को महल से बहार कर दिया जाता है वो दोनों बहार के लोगों के बीच खुसी से जिंदगी पिताने लगते हैं पर भलाल फिर से शिवगामी को भड़काता है कि अमरेंद्र उसे मारना चाहता है और यह भी बोलता है कि उसने यह भिष्वा करने वाले सेवक कटपा से बोलती है कि वो संकत में हैं और उसे अमरेंद्र को मारना है शिवगामी के कहने पर कटपा ने अमरेंद्र की पीट पर दोकिस से मार दिया फिर कटपा आकर शिवगामी को सूचित करता है कि अमरेंदर बाहोवली की मौत हो गई है देव सैना भी अपने पच्चे महेंदर बाहोवली के साथ महां आती है और उसे भी इस बारे में पता चलता है शिवगामी महल के बाहर घबराई हुई भीर को बताती है कि अमरेंद्र मट चुका है और अब उसका पुत्र महेंद्र बहवली यानिकी प्रभास नया राजा होगा इसके बाद भलाल उसके लोग मिलकर देव सेना उसके बच्चे को पकड़ कर कारावास में डालने की कोशिच करते हैं देव सेन अपने बच्चे को सिवगामी को सौप देती है जो की भागने में सफल रहती है लेकिन देव सेन आपने आपको नहीं बचा पाती है उसे कैद कर लिया जाता है 25 वर्स वाद भलाल देव और अमरेंदर बाहुवली के पुत्र महिंदर बाहुवली में वहेंकर युद्ध होता है और इस युद्ध में भलाल देव की पराजय होती है महिंदर बाहुवली का राज्च विशेक होता है और महिस्मती का नया राजा बन जाता है तो दोस्तो बाहुवली के आने वाली इन सीरीज में माता शिवगामी के पिछले जीवन को दिखाया जाएगा कि वो एक समान इस्त्री से महिस्मती जैसे सिंगासन की रानी कैसे बनी उनका ये सफर कैसा रहा और इसके बाद बाहुवली के आगे की कहनी को भी दिखाया जाएगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि बाहुवली की ये सीरीज सारे रिकॉर्स तोड़ पाएगी क्या दर्सक उसी तरह से इसके लिए एक्साइटेड है जैसे कि बाहुवली के दूसरे पार्ट के लिए थे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं लाइक और शेयर करना बिलकूर ना भूले और टो प्रोगे टो प्ला बस्टा बाल इकन वोर अपड़ेट और नोटिफिकाशन क्या बाहवली थिरी बनाई जा सकती है बाहवली थिरी के लिए बॉली बुड के किन किन सुपरिस्टार को काश्ट किया जा सकता है बाहवली ने IPL को कैसे मात दी थी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गरहत के फिल्मी गलियारे में कुछ भी कहिए लेकिन बॉलिवुड तो बॉलिवुड होता है और आपके बॉलिवुड कीडे ने कभी न कभी तो बाहवली की बॉलिवुड स्टार कास्ट के बारे में सोचा होगा वैसे फिल्मी गलियारों में आए दिन इस पर डिसकसन होते ही रहते है और बौहवली का सबसे दिल्चस्व डिसकसन होता है बौहवली की Bollywood Starcast अब सबसे पहला नाम होता है प्रभास और सल्मान खान हालाकि पहले की बात और ती लेकिन अब सल्मान बौहवली के किरदार में कैसे लगेंगे पता नहीं हाला कि लोगों का मानना है कि सलमान खान से बहतर आपसंस बॉलिवुड के पास बाववली रिमेक के लिए है वैसे तो बाववली का बॉलिवुड रिमेक बनना ना के बराबर लेकिन सोचिये की वाकई अगर ऐसी कोई फिल्म बने तो कितनी सांदार होगी प्रभास के किरदार के लिए तो हमारे पास कई आपसंस है वहीं जब बाववली रिलीज हुई तभी से लोगों ने इसकी बॉलिवुड इस्टार कास सोच ली थी फिल्म में केटिना कैप्स तबू से लेकर अब से एक बच्चन तक को जगा मिली थी लेकिन अब वक्त बदल चुका है और बॉलिवुड भी हाला कि सुपरस्टार आज भी सल्मान खान है और उन्हें लीड रोल से कोई नहीं हटा सकता बाववली के साथ मिलकर वो आठ सो करोन का बॉक्स ऑफिस प्लान भी बना चुके हैं वैसे तो यसाज राजा मौली एक हजार करोन की मा भारत की तयारी कर रहे हैं लेकिन वाकई वो चाहे तो इस स्टार कास के साथ बाववली का रिमेक बना सकते हैं तर बाववली किरदार की बात करें तो रितिक रोसन एक तरफ जहां उन्होंने जोधागबर में कमाल किया वही मोहन जोद्रो कैसी भी फिल्म रही हो लेकिन रितिक रोशन फिल्म में ठीक ठाक लग गए थे वैसे भी उनकी फैन फालोउंग सांदार है ऐसे में बाव वली के किरदार में रितिक रोशन जान डाल देते अगर आमिर खान को इस रोल के रूप में देखे तो उन्हें हर तरह के किरदार में देखा जा चुका है लेकिन ऐसे कभी नहीं देखा गया तो आमिर खान अगर बाव वली का किरदार निभाते हैं तो कैसे लगते हैं ये देखना काफे दिल्चस्प होगा वैसे तो सल्मान खान सुल्तान है लेकिन जब से बाववले रिलीज हुई है तब से सब का यही मानना है कि सल्मान को चाहे बॉलीवुड का बाववली कह लो या फिर प्रभास को साउथ का सुल्तान दोनों एक ही बात है वैसे भी बीर जैसे फिल्म में सलमान खान अपना पीरियद ड्रामा वाला जलबा दिखा चुक है त मनना भाटिया वाला किर्दार सूर्धा कापूर स्रद्धा कपूर तवन्ना भाटिया के अवंतिका किरदार बाको भी निभालेंगी एक तरफ बागी में उनके इस्टंस तो लोगों ने देखी लिए हैं वहीं दूसरी तरफ स्रद्धा कामो का अंदाज में बेहत खूबसुरत लगेंगी और बाव वले के साथ उनके भीगे भीगे गाने अनुसका से त्थी द्वारा निभाएगे रोल की बात करें तो लोगों का मानना है कि सुनाक्षी सिनहा देव सेना के किरदार के लिए परफेक्ट होगी क्योंकि पहला तो वो रितिक रोशन के साथ रोमांस करती हुई सूट कर जाएंगी और फिर उम्र बढ़ने के किरदार में वो भी बाखू भी जमेगी लेकिन कटपा का रोल को निभाएगा अगर ध्यान से देखा जाए तो कटपा के रोल के लिए नसरुदीन साफ फिल्म का सबसे अहम किरदार जिस पर पूरे देश की नजरे है आखिर उसने बाववली को क्यों मारा ये नसरुदीन साफ बड़े अच्छे से समझा लेंगे के बाद आता है एक महत्वपूरू करेक्टर शियोगामी सियोगामी के करेक्टर के लिए विद्या बालंस से बेहतर कोई और चोईस नहीं हो सकती है वैसे अगर वो ये किरदार नहीं निभाती है तो आपसंस में हमारे पास है अगर विद्यल देव के करेक्टर की बात करें तो इस रोल को अनफम खेर बहुत संजितगी के साथ निभा सकते है उनमें निगेटिव, पोजिटिव और ग्रे हर तरह का स्टेट दिखाई दे जाएगा कालके, असरो की राजा कालके की भूमका में नवाजु दिन सिद्ध की बेहतरी लगेंगे तो दोस्तों, अगर आपको भी बाहवली की काश्ट के कुछ आइडिया हो तो हमें नीचे कमेंट बाक्स में जरूर बताए अजा मॉले स्टर बाहवली को आज रीज वे पूरे दो साल हो गए और इन दो सालों में भी फिल्म की आदे, आज तक दाजा है चाहे वो प्रभास का क्रदार अमरेंदर बाहवली हो या फिर राणा दगुपाती का क्रदार भल्लाल देव फिल्म के दो साल पूरे होने की खुशी में फिल्म के ट्वीटर हैंडिल से एक सांदार ट्वीट किया गया था बाहु वली को पूरा हुए दो साल हो चुके है फिल्म ने नाके वल सांदार रिकार्ड बनाये थे बलकि भारतिय सिनेमा के स्टेंडर्ड से सांदार किर्तमान और उदारण भी लिखे सभी को धन्यवाद इस फिल्म को इतना प्यार देने के लिए वैसे हिंदी सिनेमा में भी बाहवली ने काफी मिथक तोड़ी थी फिल्मों के लिए IPL सीजन ठंडा माना जाता है और इस दोरान लोग मैज देखना पसंद करते हैं फिल्मे नहीं लेकिन बाहवली ने साबित किया कि लोग फिल्मे भी देखते हैं और तावर तोड देखते हैं बास अरते फिल्मे देखने लायक हो तो बाहवली को फेस्टिबल के बिना रिलीज किया गया था अक्सर देखा गया है सल्मान खान की ईद और शारुक खान की दिवाली आमिर खान का क्रिस्मस और जो बचे वो अक्षे कुमार रितिक रोसन का इन सब चक्कर में पढ़कर फिल्में नहीं कमाती हैं ये बाव बली ने दिखा दिया एक मित इस्टारडम से कमाती हैं फिल्में फिल्में जब तक कोई बड़ा इस्टार नहीं होगा तब तक फिल्म नहीं कमाएगी ऐसा नहीं होता है बाव बली में तमन्ना छोड़ कर किसी को लोग नहीं जानते थे बलकि राजा मौले भी चाहते थे कि फिल्म में पहचानने हुए चेहरे हो जैसे रितिक रोसन, जान इब्राहिम पर ऐसा नहीं हो पाया और सायद अच्छा ही हुआ बात करते हैं प्रमोशन परमोशन के बिना भी होता है गुजारा सारुखान रेल से रईस का परमोशन कर रहे थे तो अब से बच्चन एक ही दिन में दस सहर जाकर अपनी फिल्में प्रमोट किये इतने ज्यादा परमोशन से कुछ नहीं होता बिना परमोशन भी फिल्में चल जाती है अगर ढंक से प्लान किया जाए तो कंटेंड होता है बॉक्स ओफिस का बाब केवल एक स्टार को लेकर गाने डाल कर एक आइटम नम्मर और थोड़ा सा रोमान से फिल्म के लिए काफी नहीं होता फिल्म को कंटेंड चाहिए तब जाकर वो बॉक्स ओफिस पर टिकती है बिना आइटम सॉंग के भी फिल्म हिट होती है ये तो बॉलीबूट जरूर सीख ले स्क्रीन से नहीं दर्शकों से होती है कमाई हर स्टार अपनी रिलीज की स्क्रीन बढ़ाता जाता है जैसे अगर बजरंगी चार हजार स्क्रीन पर लीज हुई तो सुल्तान पांश यार लेकिन इससे कुछ नहीं होता उम्र इसे नहीं बनता हीरो हीरो और रोमांस उम्र देख कर किया जाना चाहिए वरना कितना भी सुपरिस्टार हो दर्सक उसे नकार ही देंगे फटा फट नहीं बन जाती फिल्में बावबली पांच साल में बनी यहां प्रेम रतन धनपायो का स्रीवल जरा सा खिचा था कि आफ़त हो गई थी हमारे हाँ 40 दिन में फिल्म मिट्टा लेने की परंपरा है क्योंकि कई स्टार्ज की फिस भी हर दिन के हिसाब से होती है ऐसे में अच्छी फिल्मे कहां से बनेंगी जो टिकता है वो विकता है जो बॉक्स ऑफिस पर 10 दिन तक टिका रहा वही विका है यहां पर उल्टा होता है शुरू के तीन दिन फिल्म ने जितना कमा लिया, वही फिल्म की जमापोजी होती है क्लास वाले फिल्में, कुछ फिल्में एक क्लास के लिए होती है ऐसा कुछ नहीं होता, अच्छी फिल्में हर दर्सक वक्त देखना चाहता है तीन दिन में सौ करोन, अगर फिल्म ने तीन दिन में सौ करोन कमा लिया तो वो ब्लॉक बास्टर है, यहां बाह बली ने चार दिन तक लगातार सौ करोन कमाया डाइक्टर वो ही जो हीरो मनभाए हमारे हां आक्टर अपना डाइक्टर ढून लेता है जैसे कि Сलमान ने टाइगर सिक्वल के लिए अपने सुलतान डाइक्टर को फाइनल कर लिया जब कि एक था टाइगर कबीर खान की कहानी है जो दिमाग से काफी सक्चम है और जो मानते हैं कि सिक्वल ऐसे हवा में नहीं बन जाते एक फिल्म का हवा किसी फिल्म का इतना हवा नहीं बनाना चाहिए कि उसकी हवा निकल जाए जैसे कि हीरो रिमेक को सलमान ने प्रमोट कर कि फिल्म की जान निकाल दी सिक्वल मतलब सिक्वल भाया सीधी सी बात है सिक्वल मतलब सिक्वल होता है और वो काईदे से प्लान बनाने के बाद ही बनाया जाता है बाव वली टू ने बॉलिवुड के उन सभी ठोस नियम की ऐसी की तैसी कर दी थी वो नियम जो थे तो फरजी पर जिनका पालन बॉलिवुड हाथ मेर धोकर करता था फिल्म चल जाए या ना चले इन नियमों को बदलने के कोशिस किसी नहीं की लेकिन बाव वली ट्यू ने एक एक दिन एक एक नियम की धज्यां उड़ा दी और बॉलिवुड को सोचने की जरुवत पड़ गई कि क्या वाकई ये नियम किसी काम के थे धीरे धीरे बॉलिवुड में अब ये सारे नियम बदले जा रहे हैं दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताएए क्या आप बाव वली ट्यू का रिमेक करवाना चाहते हैं या नहीं या फिर नए सुरे से बाव वली ट्यू की कहानी का आप इंतजार कर रहे हैं हम आपके प्रस्णों के उत्तर जानने के लिए बहुत उस्सुक है क्या राजा मौली बना रहे बाववली 3? कैसी होगी बाववली 3 की कहानी? बाववली 2 फिल्म में वो कौन सी गलतियां हैं जिन पर आपकी नजर नहीं गई आपका स्वागत करते हैं बॉले गराथ के फिल्मी गल्यारे में बाववली एक ऐसी फिल्म बन गई है जिसकी कमाई के आगे किसी भी फिल्म के टिकने की कोई गुंजाईस नहीं वो बाववली की कहानी हो या फिर इसका स्टार कास्ट इसने लोगों को अपना दिवाना बना दिया बाववली इकलोती ऐसे फिल्म है जिसने रिलीज से पहले और रिलीज के बाद कई रिकार्स अपने नाम किये बाव वली के निर्देशक ने गोस्रा की है कि भले ही बाव वली की कहानी बड़े पड़ते पर खत्म हो जाए पर इसकी दुनिया का कभी अंत नहीं होगा ये होगी बाहवली थिरी की कहानी बताया जा रहा है कि बाहवली के बाद अब बाहवली थिरी भी बनने चा रही है ये बात हम नहीं कह रहे हैं बलकि फिल्मी गलियारों में ऐसी खबर आ रही है और ऐसा कहा जा रहा है कि बाहवली थिरी बनने का ऐलान खुद राजा मौली न िपिता कि चल देव की कहानी को फिलमाएंगे. ये फिल्म बायव वली सिरीच का प्रिक्यों होगी, जिस में बायव गुष शाखितने को नहीं की काशा जा रहा है। इस बाववली की तीसरे भाग में प्रभास होगे, या फिर किसी नए चेहरे को काश किया जाएगा इसके बारे में इसे राजा मौली ने कुछ नहीं कहा बाव वली टूप फिल्म आई ये भी पता लग गया कि बाव वली को कटपा ने मिस कॉल का जवाब ना देने पर मारा बाव वली सी जुड़ी छोटी सी छोटी डिटेल अब आपके पास है काल के के बेटे का असल जिन्दगी में किस स्कूल में डिविशन हुआ है से लेकर ये तक पता है कि तवन्ना सेट पर दही जलेबी में नीमूर निचोड़ कर खाती थी ये इस फिल्म में जनता के इंट्रेस्ट की हद है साड़ी तक आगे है बाव वली प्रिंट की और तो और बंगलाद देश से 40 जने फिल्म देखने इंडिया आये थी चार्टर प्ले से तो समझ रहे हैं आप रेरा खिचा है फिल्म का कमाई का तो पूछो नहीं अब ऐसे में लोग आगे आये हैं फिल्म की गलतिया लेकर यूटूब से लेकर सोचल मीडिया तक फिल्म में जो गलतिया और खामिया है या नहीं है वो बताई जा रही है ये बताया गया सोता हुआ जूनियर हार्टेस्ट टेलर में भी आपने ये सीन देखा होगा तीसरी चौती लाइम में कड़े एक आदमी की आँके दिखा कर कहा जा रहा है कि शूटिंग के वक्त ये आदमी सो गया ये बड़ा फरजी फाइट किसी एक फ्रेम में उसकी आँक बंद हो गई दिखाया ये गया कि भलाल अपनी गदा से उसे मार रहा और उसके जोड से फर्स तक तूट गया लेकिन एफेक्ट लगाने में गलती हो गई और गदा पढ़ने से पहले ही फर्स तूट गया ये सही गलती पकड़ी गई है लेकिन फिल्म देखते वक्त आप उत्तेजना और तेजी में ये चीज मिस कर देते हैं तीसरी गलती एक वार से चार आदमी उड़ गए बिना चोट खाए ही एक सीन में जंगल में एक पालकी गुजरती है डाकू उसे लूटने को होते हैं लेकिन अंदर से देव सेना निकल आती है और डाकूं को चीट कर देती है लडाई करती हुए वो तलवार चलाती है और डाकू और डाकू ये जा वो जा के हाल में उड़ने लगते लेकिन सीन देखा जाए तो पता लगता है कि बिना तलवार छुए ही तीन डाकू उलिये थे ये तो दोस्त कुछ भी था इतना तो कर लेते कि सब को एक एक रत्ती तलवार छुआ देते जो थी गलती डेड बॉडी कहा गई दोस्त फिल्म देखा इसके बारे में कहा गया है कि जब कटपका ने बाव वली को तलवार मारी तो वहाँ तीर और एक डेड बॉडी पड़ी थी पर अगले ही सीन में वो कहा गई बिना पूझ के तीर तीर के दो हिस्से होते हैं एक नोग दूसरा पिछला सीरा एक वीडियो में दावा किया गया है कि इस सीन में तीर का पिछला सीरा गायब है यार प्लीज कुछ सलीके का लाओ फिर से वही एक फ्रेम देख के बाद कह दी वो जिस एंगिल से तीर आ रहा है नहीं दिख रहा है पिछला सीरा बाकि अगल बगल हजार तीर है सम में पूझ दिख रही है लोग इत्ते बुद्दू भी नहीं है कि जिस तीर को दिखा रहे हैं उसमें ही गलती करते भद्रा की मा का उन्ती देव सेना स्युगामी अवंतिका इन सब को हमने जाना लेकिन एक महला और होनी थी भालाल की बीबी आपको भद्रा याद है ना हरे वो जिसका गला सिवा यानि बाव वली का बेटा पिछली जनम में ही काट लेता है उसकी मा का उन्ती इस फिल्म में भी देव सेना और भलाल की पूरी नफरत दिखाए गई लेकिन ये जिक्र तक नहीं आया है कि भलाल की साधी किस से हुई बाव वली को कटपा ने क्यों मारा के बाद यही सवाल तो इस बार नया जोग बना है कि भलाल की बीबी आखिर थी को है ये इस बार का बड़ा लोच है जादा नहीं बताएंगे लेकिन ढाल का फिल्म में बहुत सही यूज हुआ है लेकिन अभी देखिए इस बड़ी सी ढाल में पकड़ने का तो हत्ता ही नहीं है जो कि दूसरे सीन में दिखता है ये एक मज़ेदार भूल नवा ये सीन कहीं देखा है कुछ लोग फिस्बूप पर ये दावा कर रहे हैं कि ये सीन कहीं देखा हुआ या कॉपी किया हुगया है दरसल ये सीन टेलर में तीरों के एक स्विक्वेंस के साथ आता है जिसकी वज़ा से कैप्टन अमेरिका सिविल वार का वो सीन बरबसी याद आता है जिसमें एंटमेन हॉक आई के तीर पर सबारी करता है माने ये सीन कहीं से कॉपी नहीं किया गया बस एक सा होने के करण थोड़ा उस जैसा लगता है पॉइंट कहा है बेई? अरे यार महिएं और आप सुनते शुनते ये भूल गए साथ नम्मर पर कुछ है ही नहीं यार तो आप हमें कमेंट करके ये बताइए क्या बाहु वली ती बननी चाहिए या नहीं तो लगता है ऐसे ज़राजा महुली को बाहु वली ती बनानी चाहिए क्योंकि ऐसी फिल्में अगर भारत में बनती है तो हमारा भारतिय सिनेमा विस अस्तर पर आराम से अपनी उपस्तती दर्ज करा सकता है आज के लिए बस इतना ही बाहवली को बॉलिवुड कर्ट क्लो में क्यों सामिल किया गया है हलो दोस्तों मैं डाक्टर रमेंदर शक्रवर्थी आप सभी का स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के गल्यारे आज मैं बात करने जा रहा हूँ इसर्ज राजा मौली के फिल्म बाहवली के बारे में जब भी बाहवली का जिक्र होता है, भारती संन्यमा का रास्ता हौलिवूड की ओर साब दिखाई लता है क्योंकि एसर्ज राजा मौली एक ऐसे निर्माता और निर्देशक थे जिन्होंने हौलिवूड की ओर एक रास्ता बनाया अपने इस फिल्म के माध्यम से क्योंकि इस फिल्म में बहुत सारी ऐसी बाते थे जो लोगों को प्रेद करती हैं हॉलिवूड लेबल की फिल्में बनाने के लिए चाहे इस फिल्म के पात्र को लिया जाए चाहे इस फिल्म के स्टोरी को लिया जाए या इस फिल्म के बेफेक्स को लिया जाए ये सारी बाते जो थी वो सब हॉलिवूट फिल्मों में आप आसानी से देख सकते हैं अगर हम बाववली की स्टोरी की बात करते हैं तो बाववली की स्टोरी थी वो हमारे महाकाब रामायड और महाभारत से प्रेज़ थी और बाहवली के जो पात्र भी थी, वो सारे पात्र रामायड और महाभारत से ही दिये गए थी अगर सबसे पहले हम बात करते हैं कि बाहवली का जो लीड फिरोग यानि कि अम्रेद बाहवली अम्रेद बाहवली को रामायड के राम से क्यों प्रेरित किया गया थी बेसिकलिए अगर आप चारों तरफ देखते हैं तो हमारे देश का जो समाजिक प्रदिश है वो बदल रहा है सत्ताय तूट रहें समाजिक विसंगती आ गए तो क्योंकि सिनेमा जो होता है वो समाज का आइना होता है और सिनेमा के माध्यम से बहुत सारे निर्देशक ये समझाने की कोशिस करते हैं कि किस प्रकार से समाज को एक जिसा दिया से रामायर में का भी पाठ जो है राम के माध्यम से ये दिखाने की कोशिस की गई थी कि हमारा भारतिय समाज कैसा होना चाहिए एक आदसवादी, रामार में ये दिखाने के कोशिस की गई थी कि एक बेटा अपने बाप का कहना कितना मानता है और बाहु बली में ये दिखाने के कोशिस की गई है कि एक बेटा अपने माँ का कितना कहना मानता है दोरों चीजे एक ही है बस समय बदला है क्योंकि उस समय की जो सफ्ता थी वो फुर्सों के हाथ में थी और आज की जो सफ्ता है क्योंकि हर कोई चाहता है नारे अंदोलन को एक प्रकार से सम्मान देना चाहता है बुमिन इंपॉर्मेंट की बात करता है तो बाउभली फिल्म में एससे राजा मौली ने एक बुमिन इंपॉर्मेंट की बात की ती और दिखाने का भी कोशिश किया गया है कि एक बुमिन किस प्रकार से पुरुष को कहां से कहां पहुचा देती हाँ क्योंकि राजसत्ता की कहानी थी इसलिए थोड़ा-थोड़ा कहीं-कहीं पर उसे निरंकुस दिखाये गया है अब अगर इसमें दूसरे पातर की बात किया जा है कि महाभारत का जो सकुनिट और इस बाहल बली का जो खलाएक दोनों में समानता है उसकारता पातर से प्रेरिता और महाभारत का जो भीस्म बहा बाहभाले का जो कटहपप बॉनों में समानता हैं उधर महाभारत का भेस्त पूरा जीवन सिंहासन की रच्छा करते हैं, बिना साधी कि अपना संपूर्ट जीवन ने उच्छा Eswar कर देता है। इदर बाहवली का कटपा भी बिना साधी किये हुए अपना सब कुछ राज माता के लिए बाहवली के लिए सब कुछ नुच होर कर देता है बस आज की तारीक में बाहवली को प्रिजिन्ट किया गया था कि जिससे दर्सक work अपने आपको connect करते हैं और अगर बात की जाए कि बाह बली की पटकथा इतनी अच्छी जब तक किसी फिल्म की पटकथा अच्छी नहीं होगी तब तक आप किसी अच्छे सिनेमा का निर्मार्ट करहा ही नहीं सकते हैं खास करके एससेज राजामॉली ने इस फिल्म की पढ़कता लिखने में बहुत समय लिया थए आखिरकार बाग बली जो फिल्म है वो आज के समय की जो फिल्में हैं उनसे अलग क्यों माने गाते हैं में कारान था कि इस फिल्म का जो स्प्रीन प्ले एसे जाजा मौली और उनके पिता दोनों ने मिलकर के लिखी ते क्योंकि जब किसी फिल्म का स्प्रीन प्ले बहुत अच्छा होता है तो निर्देशक के लिए बहुत अच्छा हो जाता है उस फिल्म की कहानी को सूट करना वो आज भी अपने उस परिवार में ही जिन्दा रहना चाहता है। बिसिकली अपनी एक कॉमुनिटी में जीता है। इस फिल्म में भी एक कॉमुनिटी के जरिये ही उस चीज़ को दिखाने के कोशिश की गई। बिसिकली जो बाहु बली है। बहुआ बली को इसमें इक राजा की रूप में नहीं दिखाए गया है इस प्रकार से दिखायगया है कि जो बहुआ बली है वो एक पूजनिय हो यही कारान था कि जब फिल्म का निर्माड हो रहा था तो जेन भी चूजे थे उस बाहु बली सब्द से उनको इतराज था कि बाहु बली सब्द क्यों यूज किया गया है तब यह सद राजा मौली ने अपने एक साक्षात कार में इसकी सफाई दी थी कि हम बाहु बली सब्द जो यूज कर रहे हैं वो सिर्फ एक सब्द नहीं होगा बल्कि उसका अपना एक सम्मान होगा और वो पूजनिये होगा तब कहीं जाकर के जैन विच्छों ने इसकी इजाज़त दी और जो सबसे बड़ी बात ये है कि अगर भारतिय समाज की इतिहास के पनों को आप उठा करके दिखते हैं तो हमेशा जो राज सकता है वो परिवार के क्लैस से उबजी हुए कि किस प्रकार से भाई भाई का बद करता है और यही चीज आपको बाहु बली में असपश रूप से दिखाई देती है जब आप बाहु बली सिनेमा देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह सारी जो घटनाए हैं न वो आपके आज स्पास घटिक होती है किस प्रकार से एक भाई दूसरे भाई से दोईस करता है किस प्रकार से एक मा उसके दोनों बेटे हैं लेकिन एक को ज़्यादा प्यार करती है एक को कम प्यार करती है लेकिन मा के लिए दोनों बेटे बराबर है लेकिन बेसे कि ये सारी चीजें जो हैं हमारे रीत, रिवाज और परंपरा में बिद्धिवान हैं उन्हीं को देखी देखा हर आदमू उसी प्रकार से अपने आपको धाल लेका है और सबसे अच्छी बात ये थी कि इसमें जो फ् साथी नहीं करेंगी जिसकी माँ चाहती हो उसके लिए कि मतब उठाक रखे लाओ और हमारे बेटे साथ साथी करें उसने कुछ चीज को नकार दिया और दूसरा इस फिल्म का जो बहुत मेर्म पहलू है कि उन प्रसंगों को जिन प्रसंगों की बात हमारे भगवान स्रीकृ प्रसंगी करते हैं किस प्रकार से प्रेम किया गया उस प्रेम की प्रकाष्ठा को किस प्रकार से प्रदर्सित किया गया इस फिल्म में भी दिखाया गया अक्सर जो कि हमारे भारतिय से निवा में दिखाया जाता है कि एक गरीब इनसान एक अमीर करनेया से कैसे प्यार करता उसी चीज़ को इसमें भी भी कॉपी पेस्ट किया गया है इस फिल्म का जो नायक है जब रानी से प्यार करता है तो उसे पता नहीं होता है उस रानी को कि ये जो नायक है ये जो अमरेंद्र है वो किसी देश का राज़कुमान नहीं है ये बाद में खुलता है राव और जो कि आज की भी कहानियों में सारी चीज़ें बिद्धमान है ये सिर्फ इसलिए डाला गया है कि फिल्म में खुड़ी सी रोचकता बनी रही और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस फिल्म में जिन जिन हत्यारों को इस्तिमाल किया गया है उन सारे हत्यारों का निर्माण इसे राजा मौली ने अपने सरच्छन में स्वयम करवाया था क्योंकि इससे पहले ऐसे हत्यारों का इस्तिमाल किसी भी फिल्म में नहीं किया गया था तो कह सकते हैं कि सिनेमा का जो क्राप्ट होता है वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलता है कि किसी भी फिल्म का क्राप्ट कैसे होना चाहिए क्योंकि एक निर्देशक की जो सोच होती है न वो सिनेमा में दिखाई देखी जैसे कि आप बात करते हैं कि इस से पहले बाव बली से पहले कौन सी भव फिल्म थी तो बाव बली से पहले हमारे हिंदी सिनेवा में सोले को सबसे बड़ी भव फिल्म माना जाता है जिसके इस्क्रिप लिखी थी सलीम जाबेद क्योंकि उस फिल्म को भी एक कल्ट फिल्म ही कहा जाता है क्योंकि उसका जायओ खलायक हो अगर हम सोले से और बाव वली को कमपेरजन करें तो दोनों कहीं ने कहीं समानता अस्परश रूप से दिखाई देती क्योंकि उस फिल्म की जो प्रिष्ट भूमी थी एक ड़कायद पर थी इस फिल्म की जो प्रिष्ट भूमी है वो भी एक ड़कायद है जो राज को हड़ापना चाहता है बस अंतर थोड़ा सा यह है कि जो सोले की स्टोरी थी वो किसी महा कथा से प्रेरित नहीं लेकिन बाव से बाववली में में भी इस फिल्म के खलाएं को बहुत पाउरफुल दिखाए गया है चलिए हम बात करते हैं कि इस फिल्म का संगीत इस फिल्म का जो संगीत था वो ला जवाब है आज भी जब भी बाववली का संगीत कहीं किसी रेडियो या किसी मोबाइल पर बसता है तो मन करता है बस इसे रूप और सुनें फिर आगे अपने कदमों को बखाए क्योंकि बाववली का संगीत जो है न इतना मधूर है को कानो संगीत हो या में संगीत हो हर संगीत उसका अच्छा है क्योंकि अगर इसमें जो बार बारे जो गाना बसता है जियो रे जियो बाहु बली वो अपने आप में इतना पावर्फुल है कि हर आदमी के अंदर एक उर्जा पैदा कर देता है ज्यादा तर मैंने देखा है कि लोगों ने जब भी इस गाने को बजाया है और जिन-जिन के कानों पर एक गाना सुनाए दिया है वो उनके अंदर की जो अंतरात्मा है वो अपने आप में प्रफुलित हो जाते हैं और खास करके इसका संगीत पच्छ इसलिए अच्छा है कि जब आप इसके गानों को ध्यान से सुनेंगे तो एक एक इस्टूमेंट की आवाज आपको साब सुनाएंगे इलेक्ट्रानिक मुजिक कैसे रियोग जरूर किया गया है लेकिन इलेक्ट्रानिक मुजिक जो इस्टूमेंट मुजिक है उस पर कहीं से भी हावी होता कि हमारे भारतिय सिनेमा का संगीत कैच्छा है तो उसमें बस खाली बस आवाजें सुनाई देती है खासर को उसका प्मेन कार है कि ऐसा संगीत क्यों हो गया है ऐसा संगीत इसलिए हो गया है कि हमारा जो यूथ है वो सब मैगी बॉय है उसको सब कुछ रेडिमेट चाहिए मेनत नहीं करना चाहता है लेकि एसेज राजा मौली ने इस फिल्म के माध्यम से ये दिखाने के कोशिस की गई है कि अगर आपके जीवन में सब कुछ रेडिमेट हो जाएगा तो अच्छा नहीं होगा बल्कि आपको कुछ भी अच्छा नहीं लेगा इसलिए अगर सिनेमा के पच्छ को देखें कि कौन सा सिनेमा का पच्छ सबसे ज़्यादा मजबूत होता है तो उसकी बात होती है इस्टोरी की बाहु बली की स्टोरी बहुत ही अच्छी थी जाए आप पहला पार्ट देखिए जाए आप दूसरा पार्ट देखिए खास करके जब बाहु बली का पहला पार्ट खत्व होता है उसमें एक प्रस्न आता है कि कटपपा ने बाहु बली को आखित क्यो माता है ये लोगों को एक साल तक परेसान करता रहा कि जो शक्स अपनी बाहों में जिस बच्चे को पालता हो और खिलाया हो, सिखाया हो, पढ़ाया हो, हत्यार चलाना सिखाया हो और फिर उसने अपने ही हाथों से उसका कट लगा थी बहुत हैराने वाली बाह, लेकिन जैसे ये दूसरा पार्ट रिलीज होता है सारे सवालों के जबाब अपने आप लोग को मिले लगते हैं या आदर्स, क्योंकि हमारा भारतिय समाज हमेजा आदर्स की बात करता है हमेजा आदर्स वादी समाज जोड़ता है लेकिन दोस्तों, जब भी किसी आइडियल की बात की जाती है वहाँ पने रंकुसटा अपने आप आ जा है क्योंकि कटपा ने बाहुषबली को इसलिए मारा था क्योंकि राज माता को लगने लगा था कि कहीं न कहीं बाहुषबली की वजा से समाज में कुछ बिसंगतियां आ जाएंगी कि विस्से की राज़ शहता पर कुछ ना कुछ दूस पूछ पूपरेगा और उस का में कारण था सडेयं जैसा कि स्माज बे होता है सडेयंत का सिकार तो हर कोई हो जाता राम्भी होगये देंगगे राम ने भी धोबी के कहने पर स सेम सीन को रिपीट किया गया माहवली ने भी घर छोड़ दिया था परतियाक कर दिया था माता का का और उसी प्रकार से जैसे कि आप महाभारत में देखते हैं कि दुरोपती का चीर हर अदो इस ने को भी यहां पर कॉपीपेश कर दिया गया यहां पर मंदिर में छेड़ी जाती है महारानी साहिबा और उसका बदला लेने के लिए अम्रेंद आपको गुसा आ जाता है और जाकर धर काद दो उसी प्रकार से महाभारत में भी धीम पहुंचते हैं और उसके सीनों को चीर करके और उसका खूल की जाते हैं चीजें सब कुछ वही थी बस प्रस्तुती करने का तरीका अलग थी कि आज का समाज और आज का यूथ उससे करेंट कैसा है मैं तो बहुत-बहुत सुक्र गुजार हूँ इससे राजा मौली का कि उन्हों ने ऐसी फिल्म का निर्मान किया जो कि हमारे जितने भी फिल्म मेकर हैं उनके लिए हॉलिवूड के लिए एक रास्ता बहुत अच्छा बनाया है अब बात हम यह करते हैं कि आज के जमाने में बाहु बली सिनेमा की क्या प्रसांगिता है कि या ऐसा सिनेमा समय समय पर बनते रहना चाहिए या फिर इतने महेंगे बजट की फिल्म बनाने की कोई जरूत में दीखें अगर आप मुझसे पूछेंगे कि क्या बाहु बली जैसे फिल्मों का निर्मार कोना चाहिए बाहु बली जैसी फिल्मों का निर्मार कर leESE क्योंकि ऐसे फिल्मों का जब निर्मार होगा तो अजब भ्रतियस सिनेमा के इतिहास का जिक्र होगा वो सोनी मच्छों में जिक्र होगा इतिहास अपने आपको स्वयम दोहराएगा और याद भी रखा जाएगा लेकिन आज जो भारतिय समाज जिन चीजियों से जूज रहा है वो सबसे बड़ा है परिवार क्योंकि एक बेटा अपने मां के लिए कुछ नहीं कर पारा है उसका में कारण है टेकनोलोगी और उस टेकनोलोजी के कारण परिवारवार तूट रहा है तो ऐसी फिल्बों को जब भी निर्मान होता है उसमें यह दिखाया जाता है कि परिवार जो है कितना अहम होता है जब भी परिवार तूटता है सिर्फ एक तो मेरे कहने के मैं जिसुए नहीं है कि आप सिप परिवार को लेकर फिल्में मनाई हैं हर जॉनर की फिल्म पनाई हैं ऐसी फिल्म धर नहीं की कोशित बहुत सारी लोग कर हैं जैसे कि अगर हम अब ही रिसेंट में बात करें तो अजय देयोगन साफ ताना जी बना रहे हैं सलमान खान भारत बना रहे हैं यह सारी फिल्में हैं जो कि बॉक्स आफिर में बहुत अच्छा प्रदर्सन करेंगी जैसे जैसे ख़बरें इन सब फिल्मों के बारे में आ रही है हम सब के बीचे को उत्रुता बखती चली जा रही है लेकिन बात यहां भारत और ताना जी की नहीं मात हम कर रहे हैं बाहुबली कि आकि बाहुबली जो सिनेमा है उसका ड्यूफएक्स इतना महांद क्यों था उसके पीछे लोगों की बहता था क्योंकि यह पहली फिल्म थी जिसके जर्ये क्रू मेंबर इमपॉर्टन हो जाता है क्या किसी फिल्म का निर्मार सिर्फ उ किया सकता है हाँ इस सब का योगदान है बहुत इंपॉर्टन लेकिन अगर आप इस फिल्म को देखेंगे इसकी जो कुरू मेंबर्स बहुत भारी संख्या में लोग एक प्रकार से यह कहा जा सकता है कि इसे ज्राजा मौली ने इन फिल्मों के माध्यम से एक रोजगार देने की ब्योस्था की बाव सारे लोगों का घर चला था पहुत सारे कलाकारों ने काम किया और एक नई परिवासा और निकल के आई सिनिमा बनाने के लिए भाई वाक्षाप करना जोरी पड़ता है अगर आप वाक्षाप में करोगे ना तो अच्छी सिनिमा नहीं बने यह यह य आमिर साब को सदमे में आ गये हैं महा भारत पर बेव स्रीज बनाना चाहते हैं अब उन्होंने भी एसेज राजा मौलीक से ही कह सकते हों कि सलाह लिए जाकर के चूप चाप बैठ करके एक कमरे में इस पर काम करना शुरू कर दी है लेकि मेरा मानना तो यह है कि बाव बली क्या क्या थार्ड पार्ड बनना चाहिए आहिए लेकिन जो मैं जेखना चाहता हो इसलिए मैं देखना चाहता हूँ बावबली का तीसरा पार्ट कदम नहीं रुकने चाहिए कहीं नहीं एसल राजा मॉली थोड़ा सा डर गए क्योंकि हमारा जो भारतिय सिनेमा है न वो एक संकुची विचाल धराता वो सारी चीज़ों के एडाप्ट नहीं कर पाता है वो नकल्ची हो गया है तो मैं एसल राजा मॉली से कहना चाहता हूँ आप डर ये नहीं आपके साथ ऐसे ही बहुत सारे सिनेमा प्रेमी है जो आपके साथ खड़े हैं आपकी बातों को मानेंगे और आप जब भी बाहुबली तरी का निर्मार करेंगे उससे भी लोग अपने दिल से लगाएंगे तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके ये बताएए क्या बाहुबली तरी का निर्मार होना चाहिए या नहीं भन्यवाद बाहुबली तरी कब शुरू हो सकती है बाहुबली देखने के बाद ऐसा क्यों लगता है कि अभी बाहुबली की कहानी बाकी है नमस्कार दोस्तों मैं अभिनफ शर्मा आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद स्टूडियोस की एक और नहीं वीडियो बाहुबली तक कंक्लूजन के एंड में भलाल देव का तो अंद दिखाया गया था लेकिन उनके पिता बिजाल देव का नहीं देखा जाए तो बिजाल देव ही मेन विलेन है क्योंकि उन्होंने ही तो सारे शर्ण तरे रचे थे अपने बेटे को राजा बनाने के लिए इससे ये तो साबित हो ही जाता है कि बदला लेने के लिए बिजाल देव किसी भी हद तक जा सकते तो हो सकता है कि थर्ड बार्ट में वो बाहुबली से अपने बेटे की मौत का बदला लेते नजर आएं कटपा जो कि बेहत वफादार इंसान है उनके जीवन के बारे में फिल्म में जादा कुछ बताया नहीं गया है सिर्फ इतना बताया गया है कि उनके पूर्वजों के बचन के कारण वो हमेशा गुलाम ही रहेंगे तो यह तो अपने आप में ही सोचने की बात कि ऐसा क्या हुआ होगा कि वो इतने वफादार है और अगर कल को उन्हें कुछ हो जाता है तो महेश मती और बाहुबली कैसे सही सलामत रहेंगे क्योंकि फिल्म में दिखाया गया है कि जब तक कटपा बाहुबली के साथ है तब तक बाहुबली को कोई नहीं बार सकता है बाहुबली के थर्ड पार्ट में तो भूलना नहीं कि आपका कोई दोस्त भी है। ये रोल फिल्म में सुधीप ने प्ले किया था। तो हो सकता है कि सीन को इसी वज़य से रखा गया हो कि थर्ड पार्ट में इससे एक नहीं कहानी जोड़ी जाए। और वैसे भी सुधीप खुद में ही एक बहुत ही मशूर और उम्दा आक्टर भी है। फिल्म में दिखाया गया था कि शिवा भलाल देव के बेटे को मार देते हैं लेकिन फिल्म में भलाल देव की बीवी को कहीं नहीं दिखाया गया। तो हो सकता है कि मलाल देव का कोई और बेटा या फिर बेटी हो जो कि बाहुबली से अपने पिता की मौत का बतला लेने के लिए आए बाहुबली के डायरेक्टर एसेस राजा मूली ने खुलासा किया है कि फिल्म का थर्ड पार्ट जरूर बनेगा लेकिन वो तब ही बनेगा जब उनके पिता केवी विजेंदर प्रसाद उसकी स्क्रिप्ट लिखेंगे जिन्होंने पहले दो भाबो की स्क्रिप्ट भी लिखी थी एसेस राजा मूली ने कहा कि वो जानते हैं कि फैन बाहुबली के नाम से ही फिल्म देखने आ जाएगे लेकिन वो ऐसा नहीं चाते हैं वो फैन्स के साथ औनेस्ट रहकर एक लाजवाब फिल्म प्रस्तुत करना चाते हैं तो दोस्तों हम यहीं पर आपसे विदा लेते हैं देखते रहे हैं बॉलिगराद स्चूडियो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूने और अगर आपकी कुछ सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे बेज़ी ज़क पूछ सकते हैं बाहु बली के प्रिकुल की कहानी क्या है क्या बाहु बली की तरह एंटर्टेंडमेंट की सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाईगी कैसे बाहु बली ने दक्षर के फिल्म रिर्माताओं के मन में लालज भर दिया भलाल देव और अमरेंदर बाहु बली के पुत्र महिंदर बाहु बली के बीच कितने सालों बाद युद्ध होता है नमस्कार दोस्तों मैं अवद और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्रड स्टूडियोस की एक और नई अपडेट में एक और बाहु बली तैयार 2018 का सबसे बड़ा धमाका इन दिन और बॉली बुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस चर्चा है ऐसे में एक बार फिर से भारतिय सिनिमा की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक बाहु बली सुर्खियों में है इस फिल्म का प्रिक्वल बनने जा रहा है हाली में प्रिक्वल की कास्ट भी फाइनल कर दी गई है बाहु बली के ये प्रिक्वल डिजिटल प्लेटफर्म पर रिलीज होगी और ये डिजिटल प्लेटफर्म होगा नैट्फिक्स वही इस prequel में एक दिवचस्ट ट्विस्ट है जो दर्शकों के लिए वाके ही हैरान कर देने वाला होगा बाहु वली के prequel सीरीज में रिलीस किया जाएगा और ये ट्विस्ट है कि इसमें बाहु वली के बजाए शिव गामी देवी की कहनी दिखाई जाएगी ये सीरीज महिस्मती सामराज की महरानी शिव गामी के जीवन पर आधारित होगी बॉलीवड में लब सोनिया जैसे स्ट्रॉंग फिल्म से डेब्यू करने वाली एक्रिस मिर्रार ठाकुर शिव गामी का किरदार निभाएंगी मेकर्स की माने तो ये कहानी फिल्म की कहानी से 50 साल पीछे की होगी ये सीरीज फैंस को फिल्म के किरदारों के पास्ट में ले जाएगी जिसमें और भी नए किरदार जुडेंगे बाहु वली जैसे ब्लॉक बस्टर फिल्म को लेकर ऐसा आइडिया काफी दिल्चस्प मालूम होता है ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये सीरीज बाहु वली जैसी सुपर डूपर हिट हो पाईगी क्या बाहु वली की तरह इंटर्टेन्मेंट इंडस्टी के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाईगी तो चलिए इसी बात पर हम आपको आगे बताते हैं बाहु वली दा कंक्लूजन ने बनाई कितने ताबर तो रिकॉर्ड्स सबसे ज्यादा स्क्रीन बाहु वली दुनिया भर में लगभग 9000 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है जो कि किसी भी भारती सिनेमा में बहुत ज्यादा है सबसे बड़ी ओपनिंग बाहु वली ने ओपनिंग डे पर लगभग पिचानवे प्रतिस्त ओक्यूपेंसी दिखाई थी जो कि किसी भी बॉलिवुड फिल्म से कहीं ज्यादा देखे 2017 की सबसे बड़ी ओपनर बाहु वली टू की कमाई कर ली थी सभी भासाओं को मिला कर जो कि किसी भी भारती फिल्म से कहीं ज्यादा है सबसे बड़ी हिंदी डब ओपनिंग बाहु वली टू की हिंदी डबिंग ने ओपनिंग डे पर 41 करोड की कमाई की जो कि किसी भी दूसरी भासा की हिंदी डबेट फिल्म से ज्यादा है सबसे बड़ी तेलगू फिल्म ओपनिंग बाहु वली टू सबसे बड़ी तेलगू फिल्म भी ओपनर भी बन चुकी है तेलगू में फिल्म ने 53 करोड की कमाई की थी तेलकू तमिल मले आलम में सबसे बड़ी उपनिंग तीन भासां को मिलाकर फिल्म ने 80 करोड का कलेक्शन किया था दूसरे दिन सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म दूसरे दिन सभी भासां को मिलाकर फिल्म ने 102 करोड की कमाई कर ली ये एक ऐसा रिकॉर्ड है जो शाहे भी कोई हिंदुस्तान में तोड सके दूसरे दिन की सबसे ज़्यादा कमाई साल 2017 में दूसरे दिन सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म है बाहुवली 2 अमेरिका में भी टॉप दो दिनों में अमेरिका में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म थी बाहु वली सबसे तेज 200 करोड दो दिनों में 200 करोड कमाने वाली पहली फिल्म है बाहु वली 2 केरल में सबसे जल्दी 10 करोड सिर्फ केरल में ही सबसे जन्दी 10 करोड कमाने वाली फिल्म है बाहुवली सबसे बड़े वीकेंड बाहुवली टू पहले वीकेंड पर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बन चुकी है बाहुवली 2017 की सबसे बड़े वीकेंड साल साल 2017 की सबसे बड़ी वीकेंड देने वाली फिल्म बन चुकी है बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म बन चुकी है 120 करोड सिंगल डे कमाई बाहुवली 2 सिंगन डेपर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बाहुवली ही है रविवार को फिल्म में 46 करों की कमाई गी थी बाहुवली ने दक्षन के फिल्म निर्माताओं के मन में लालच मर दिया था और ये है वो लालच निर्देशक एस राजा मौली की बहु प्रतिष्चित फिल्म बाहुवली के दो भागों ने कमाई के मामले में सभी भाषाओं में कई रिकॉर्ड भस्त कर दिये थे और यही कारण है कि दक्षन भारत में अब उस तरह की फिल्म बनाने के लिए सभी हाथ पर मार रहे हैं हलनकि यह एक शेत्रिय भासा की फिल्म थी लेकिन इस फिल्म को जिस भासा में भी डब किया गया उस भासा में इस फिल्म में सारे रिकॉर्ड दो उठ दिये जिसके बाद दक्षन भारत के कई बड़े निर्मातां और निर्देशकों को अन्य भाषा की विशिशकर हिंदी भासी लोगों में डक्षन के भारत की फिल्मों के प्रती कितना प्रेम है इस बात जानगारी हो पाई और जिसके चलते कई निर्माता निर्देशक उनकी फिल्म को बहुवली के स्थर पर शूट कर भारत और विद्देश में उसी स्थर पर रिलीज करने की तयारी कर रहे हैं और उनमें भी होसला आया है कि वो उनकी फिल्मों का इस्तर पड़ा बना कर लोगों के सामने लेकर आएं कटपा सत्ते राज अपनी कहानी सुनाना जारी रखता है कि किस प्रकास ने बाहुवली प्रभास को मारा कालके से जीतने के बाद महिस्मती में अमरेंद्र बाहुवली को भविश्य का राजा और भलाल देव यानी की राना डगुवती को सैनापती घोशित कर दिया जाता है राज जबेसिक होने से पूर्भी अमरेंद्र की माँ शिवगामी रम्याकृष्णन उसके लिए दुलन की तलाश करने लगती है वो अमरेंद्र और कटपा को कहती है कि सामराज की स्तिती और उसके लोगों को समझने के लिए इसका दौरा करें अम्रेंद्र को कुंतल सामराजी की राजकुमारी और उसकी राजा की बहन देवसेना अनुष्का सेटी से प्यार हो जाता है भलाल को पता चलता है कि अमरेंद्र को देवसेना से प्यार हो गया है इसके बाद वो सिवगामी से कहता है कि वो देवसेना से शादी करना चाहता है शिवगामी को इस बारे में पता नहीं होता कि देवसेना से अमरेंद्र प्यार करता है इस कारण वो इसकी शादी देव सेना से कराने का वादा कर देती है जब शिवगामी शादी का प्रस्ताप कुंतल राजी को भेशता है तो दूत उस प्रस्ताप को इस प्रकार लिखता है जैसे किसी घमंडी व्यक्ति ने लिखा है देव सेना इस शादी के प्रस्ता को कड़े सब्दों के साथ मना कर देती है जब शिवगामी को उसका उतर मिलता है तो वो क्रोध में देव सेना को बंदी बना कर लाने का आदेश देती है कुंतल सामराजी पर पिंजारियों का हमला हो जाता है देवसेना के भाई की साहता से अमरेंद उस हमले को विफल कर देता है और कुंतल को बचा लेता है अमरेंद उसे कहता है कि वो कौन है और शिवगामी के क्रोंत के भाई को दूर करने और उसे अपनी दुलहन बनने ही तू राजी करने की कोशिश करता है जब वो महिस्मती पहुंसता है तो उसे गलत हमी का पता चलता है शिवगामियों से सिंगहासन या देवसेना में से किसी एक को चुनने को बोलती है तो वो देवसेना को चुनता है इस कारण भलाल वहां का राजा बना दिया जाता है और अमरेंद्र को सैना पती पर फिर भी लोगों से ही राजा मानते हैं देव सैना की गोध भराई के लिए अमरेंद्र को भलाल ने सैना पती के कार से छुट्टी दे दी थी जिससे वो अपनी पत्नी के साथ रह सके उसी समय देव सैना राजा भलाल के हेर फेर के खिलाब बोलती है और शिवगामी के चुप रहने पर भी सवाल उठाती है इस कारण जगडा शुरू हो जाता है और उन दोनों को महल से बाहर कर दिया जाता है वो दोनों बाहर के लोगों के बीच खुसी से जिन्दगी पिताने लगते हैं पर भलाल फिर से शिवगामी को भड़काता है कि अमरेंद उसे मारना चाहता है और यह भी बोलता है कि उसने जड़ी सीधे कार्णेवाई शुरू की तो ग्रह युद्ध भी शुरू हो सकता है इस कारण शिवगामी उसकी सेवा करने वाले सेवा कटपा से बोलती है कि वो संकट में हैं और उसे अमरेंदर को मारना है शिवगामी के कहने पर कटपा ने अमरेंदर की पीट पर धोकिसे हमला कर उसे मार दिया फिर कटपा आकर शिवगामी को सूचित करता है कि अमरेंदर बाहोवली की मौत हो गई है देव सेना भी अपने पच्चे महेंदर बाहुवली के साथ महां आती है और उसे भी इस बारे में पता चलता है शिवगामी महल के बाहर घबराई भी भीर को बताती है कि अमरेंद्र मढ़ चुका है और अब उसका पुत्र महेंद्र बहवली यानिकी प्रभास नया राजा होगा इसके बाद भलाल उसके लोग मिलकर देव सेना उसके बच्चे को पकड़ कर कारावास में डालने की कोशिच करते हैं देव सेना अपने बच्चे को सिवगामी को सौप देती है जो की भागने में सफल रहती है लेकिन देव सेना अपने आपको नहीं बचा पाती उसे कैद कर लिया जाता है 25 वर्ष वाद भलाल देव और अमरेंदर बाहुवली के पुत्र महिंदर बाहुवली में बहेंकर युद्ध होता है और इस युद्ध में भलाल देव की पराजय होती है महिंदर बाहुवली का राज्च विशेक होता है और महिस्मती का नया राजा बन जाता है तो दोस्तो बाहुबली के आने वाली इन सीरीज में माता शिवगामी के पिछले जीवन को दिखाया जाएगा कि वो एक समान इस्त्री से महिस्मती जैसे सिंगासन की रानी कैसे बनी उनका ये सफर कैसा रहा और इसके बाद बाहुबली के आगे की कहनी को भी दिखाया जाएगा देश विदेशों में भारती सिनिमा का नया इतिहास रचने वाली फिल्म बाहुबली एक बार फिर वैब सिरीज के जरिये दर्शोगों को एंटर्टेन करने जा रही है नेट्फिक्स जल्दी बाहुबली फिल्म का प्रिक्वल बाहुबली विफोर दे बिगनिंग लेकर आ रही है इस प्रिक्वल का टीजर भी जारी हो गया है नेट्फिक्स पर जारी होने वाली इस वैब सिरीज को दो सीजन के जरिये दिखाया जाएगा इस वेब सिरीज में बाहु बली की कहानी जहां से शुरू होती है उससे पहले क्या होता है ये दिखाया जाएगा नेट्फिलिक्स की ये वेब सिरीज The Rise of Shiv Gami novel की कहानी पबेश्ट होगा बाहु बली के प्रिकुल की कहानी क्या है? क्या बाहु बली की तरह एंटर्टेंड्मेंट की सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाएगी? कैसे बाहु बली ने दक्षर की फिल्म निर्माताओं के मन में लालज भर दिया? भलाल देव और अमरेंद्र बाहु बली के पुत्र महिंद्र बाहु बली के बीच कितने सालों बाद युद्ध होता है? नमस्कार दोस्तों मैं अवद और आप सभी का स्वागत है अमारे चैनल बॉली ग्रड स्टूडियोज की एक और नई अप्रेट में एक और बाहु बली तैयार, 2018 का सबसे बड़ा धमाका, इन दिन और बॉली वुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस्ट चर्चा है ऐसे में एक बार फिर से भारतीय सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक बाहु बली सुर्खियों में है इस फिल्म का प्रिक्वल बनने जा रहा है, हाली में प्रिक्वल की कास्ट भी फाइनल कर दी गई है बाहु बली के ये प्रिक्वल डिजिटल प्लेटफर्म पर रिलीज होगी और ये डिजिटल प्लेटफर्म होगा नैटफ्लिक्स वही इस Prequel में एक दिवचस्ट ट्विस्ट है जो दर्शकों के लिए वागई हैरान कर देने वाला होगा बाहु वली के Prequel सीरीज में रिलीस किया जाएगा और ये ट्विस्ट है कि इसमें बाहु वली के बजाए शिवगामी देवी की कहनी दिखाई जाएगी ये सीरीज महिसमती सामराज्ज की महरानी शिवगामी के जीवन पर आधारित होगी बॉलीवड में लव सोनिया जैसे स्ट्रॉंग फिल्म से डेविव करने वाली एक्रिस मिर्नार्थाकुर शिवगामी का किरदार निभाएंगी मेकर्स की माने तो ये कहानी फिल्म की कहानी से पचास साल पीछे की होगी ये सीरीज फेंस को फिल्म के करदारों के पास्ट में ले जाएगी जिसमें और भी नए करदार जुड़ेंगे बाहु वली जैसे ब्लॉंक बस्टर फिल्म को लेकर ऐसा आइडिया काफी दिल्चस्प मालूम होता है ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये सीरीज बाहु वली जैसी सुपर डूपर हिट हो पाईगी क्या बाहु वली की तरह इंटर्टेन्मेंट इंडस्टी के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ पाईगी तो चलिए इसी बात पर हम आपको आगे बताते हैं बाहु वली दा कंक्लूजर ने बनाई कितने ताबरतों रिकॉर्ड्स सबसे ज्यादा स्क्रीन बाहु वली दुनिया भर में लगभग 9000 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है जो कि किसी भी भारती सिनेमा में बहुत ज्यादा है सबसे बड़ी ओपनिंग बाहु वली ने ओपनिंग दे पर लगभग पिचानवे प्रतिस्त ओक्यूपेंसी दिखाई थी जो कि किसी भी बॉलिवुड फिल्म से कहीं ज्यादा देखे 2017 की सबसे बड़ी ओपनर बाहु वली टू राइस के सारे रिकॉर्ड़ को बुरी तरह पछाड कर 2017 की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म बाहु वली टू ने ओपनिंग दे पर ही 121 करोड की कमाई कर ली थी सबी भासाओं को मिला कर जो की किसी भी भारती फिल्म से कहीं ज्यादा है सबसे बड़ी हिंदी डब ओपनिंग बाहोवली टू की हिंदी डबिंग ने ओपनिंग डे पर 41 करोड की कमाई की जो की किसी भी दूसरी भासा की हिंदी डबेट फिल्म से ज्यादा है सबसे बड़ी तेलगू फिल्म ओपनिंग बाहोवली टू सबसे बड़ी तेलगू फिल्म भी ओपनर भी बन चुकी है तेलगू में फिल्म ने 53 करोड की कमाई की थी तेलगू तमिल मले आलम में सबसे बड़ी ओपनिंग तीन भासां को मिलाकर फिल्म ने 80 करोड का कलेक्शन क सबसे कमाने वाली video सबसे पहा सांगों मिलकार यह portion 3 यह जब से ज्यादा वाली !! अमेरिका में भी टॉप दो दिनों में आमेरिका में सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म थी सबसे तेज 200 करोड दो दिनों में 200 करोड कमाने वाली पहली फिल्म है बाहु वली 2 केरल में सबसे जल्दी 10 करोड सिर्फ केरल में ही सबसे जल्दी 10 करोड कमाने वाली फिल्म है बाहु वली सबसे बड़े वीकेंड बाहुवली 2 पहले वीकेंड पर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बन चुकी है बाहुवली 2017 सबसे बड़े वीकेंड साल साल 2017 सबसे बड़े वीकेंड देने वाली फिल्म बन चुकी है बाहुवली 2 तीन दिनों में सबसे ज़्यादा बाहुवली 2, तीन दिनों में सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म बन चुकी है 123 करोड, सिंगल डे कमाई बाहुवली 2, सिंगल डे पर सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म भी बाहुवली ही है, रविवार को फिल्म में 46 करोडी कमाई थी बाहुवली ने दक्षण के फिल्म निर्मातों के मन में लालच मर दिया था और यह वो लालच निर्तेशक एस राजा मौली की बहु प्रतिश्चित फिल्म बाहुवली के दो भागों ने कमाई के मामले में सभी भाषाओं में कई रिकॉर्ड धुस्त कर दिये थे और यही कारण है कि दक्षण भारत में अब उस तरह की फिल्म बनाने के लिए सभी हाथ पर मार रहे हैं हलंकि ये एक शेत्रिय भासा की फिल्म थी लेकिन इस फिल्म को जिस भासा में भी डब किया गया उस भासा में इस फिल्म में सारे रिकॉर्ड ठोट दिये जिसके बाद दक्षिन भारत के कई बड़े निर्माता और निर्देशकों को अन्य भाषा की विशेशकर हिंदी भासी लोगों में दक्षिन के भारत की फिल्मों के प्रती कितना प्रेम है इस बात की जानगारी हो पाई और जिसके चलते कई निर्माता निर्देशक उनकी फिल्म को बाहुवली की स्थर पर शूट कर भारत और विदेश में उसी स्थर पर रिलीस करने की तैयारी कर रहे हैं हाली में रिलीज हुए फिल्म के KGF के ट्रेडर लॉंच वर फिल्म के निर्देशक प्रशांत नील और अभिनेता यस दोनों का मानना था कि बाहुवली और SS राजा मौली ने उन सब के लिए कमाई के नए द्वार खुण दिये हैं और उनमें भी हुसला आया है कि वो उनकी फिल्मों का इसतर बड़ा बना कर लोगों के सामने ले कर आएं इससे वो सर्फ ट्रेड सर्किट्स में मुनाफ़ा कमा सकेंगे फिल्म केजी एफ पांच भासों में रिलीज होगी और फिल्म दो भागों में रिलीज होगी फिल्म में सत्तर के दशक के अंदाज में पेश किया गया है फिल्म को बनाने में पूरे हजार दिन लगे है हालांगी पूरी फिल्म की शूटिंग डेर सो से दो सो दिनों में ही कर ली गई लेकिन बाकी के दिन पोस्ट प्रोडक्शन और बाकी के तैयारी में लगे फिल्म केजी एफ कोलारी के सोने की खान से जुड़ी कहानी है ये फिल्म क्रिस्मस के मौके पर 21 दिसंबर को रिलीज हो रही है पिल्म की कहानी को मिताब बचन के एंगरी मैन की चवी की तरह दिखाया गया है कटपा सत्य राज अपनी कहानी सुनाना जारी रखता है कि किस प्रकास ने बाहुवली प्रभास को मारा कालके से जीतने के बाद महिस्मती में अमरेंद्र बाहवली को भविश्य का राजा और भलाल देव यानी की राना दगवती को सैनापती घोशित कर दिया जाता है राज़ा बिसीक होने से पूरवी अमरेंद्र की मा शिवगामी, रम्या क्रिष्णन उसके लिए दुलहन की तलाश करने लगती है वो अमरेंद्र और कटपा को कहती है कि सामराज की स्थिछी और उसके लोगों को समझने के लिए इसका दौरा करें अमरेंद्र को कुंतल सामराजी की राजकुमारी और उसकी राजा की बहन देवसेना अनुष्का सेटी से प्यार हो जाता है भल्लाल को पता चलता है कि अमरेंद्र को देवसेना से प्यार हो गया है इसके बाद वो सिवगामी से कहता है कि वो देवसेना से शादी करना चाहता है शिवगामी को इस बारे में पता नहीं होता कि देवसेना से अमरेंद्र प्यार करता है इस कारण वो इसकी शादी देवसेना से कराने का वादा कर देती है जब शिब गामि को उसका उतर मिलता है तो वो क्रोध में देवसेना को बंदी बना कर लाने का आदेश देती है कुंतल सामराजी फर पिंजारियों का हमला हो जाता है। देव सेना के भाई की साहता से अमरेंद उस हमले को विफल कर देता है और कुंतल को बचा लेता है। अमरेंद्र उसे कहता है कि वो कौन है और शिवगामी के क्रोध के भय को दूर करने और उसे अपनी दुलहन बंने ही तु राजी करने की कोशिश करता है जब वो महिस मती पहुंसता है तो उसे गलत हमी का पता चलता है शिवगामी उसे सिंगहासन या देवसेना में से किसी एक को चुनने को बोलती है तो वो देवसेना को चुनता है इस कारण भलाल वहां का राजा बना दिया जाता है और अमरेंद्र को सैना पती पर फिर भी लोगों से ही राजा मानते हैं देवसेना की गोध भराई के लिए अमरेंद्र को भलाल ने सैना पती के कार से चुट्टी दे दी थी जिससे वो अपनी पत्नी के साथ रह सके उसी समय देवसेना राजा भलाल के हेर फेर के खिलाब बोलती है और शिवगामी के चुप रहने पर भी सवाल उठाती है इस कारण जगडा शुरू हो जाता है और उन दोनों को महल से बहार कर दिया जाता है वो दोनों बहार के लोगों के बीच खुसी से जिंदगी पिताने लगते हैं पर भलाल फिर से शिवगामी को भड़काता है कि अमरेंद्र उसे मारना चाहता है और यह भी बोलता है कि उसने यह सेवक कटपा से बोलती है कि वो संकत मैं और मारना है शिवगामी के कहने पर कटपा ने अमरेंद्र कीपी पर धोकिंसे अमलाकर से मार दिया फिर कटपा कर शिवगामी को सूचित करता है कि अम्रेंद्र बाहावली की मौत हो गई है देव सैना भी अपने पच्चे महेंदर बाहवली के साथ महां आती है और उसे भी इस बारे में पता चलता है। शिवगामी महल के बाहर घबराई भी भीड को बताती है कि अमरेंदर मढ़ चुका है और अब उसका पुत्र महेंदर बाहवली यानिकी प्रभास नया राजा होगा। इसके बाद भलाल उसके लोग मिलकर देव सेना उसके बच्चे को पकड़ कर कारावास में डालने की कोशिच करते हैं। देव सैना अपने बच्चे को सिवगामी को सौप देती है जो कि भागने में सफल रहती है लेकिन देव सैना अपने आपको नहीं बचा पाती उसे कैद कर लिया जाता है 25 वर्सवाद भलाल देव और अमरेंदर बहुबली के पुत्र महिंदर बहुबली में बहेंकर युद्ध होता है और इस युद्ध में भलाल देव की पराजय होती है महिंद्र बाहुवली का राज्च विशेक होता है और महिस्मती का नया राजा बन जाता है तो दोस्तो बाहुवली के आने वाली इन सीरीज में माता शिवगामी के पिछले जीवन को दिखाया जाएगा कि वो एक समान इस्त्री से महिस्मती जैसे सिंगासन की रानी कैसे बनी उनका ये सफर कैसा रहा और इसके बाद बाहुवली के आगे की कहनी को भी दिखाया जाएगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि बाहुवली की ये सीरीज सारे रिकर्स तोड़ पाएगी क्या दर्सक उसी तरह से इसके लिए एकसाइटेड है जैसे कि बाहुवली के दूसरे पार्ट के लिए थे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले and don't forget to press the bell icon for more update and notifications क्या बाहुवली 3 बनाई जा सकती है बाहुवली 3 के लिए बॉली बुड के किन किन सुपरस्टार को काश्ट किया जा सकता है बाहुवली ने IPL को कैसे मात दी थी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले ग्रहत के फिल्मी गलियारे में कुछ भी कहिए लेकिन बॉली बुड तो बॉली बुड होता है और आपके बॉली बुड कीडे ने कभी न कभी तो बाहुवली की बॉली बुड स्टार कास्ट के बारे में सोचा होगा वैसे फिल्मी गलियारों में आए दिन इस पर डिसकसन होते ही रहते हैं और बाहवली का सबसे दिल्चस्प डिस्कसन होता है बाहवली की बॉलिवूड स्टार कास्ट अब सबसे पहला नाम होता है प्रभास और सल्मान खान हाला कि पहले की बात और थी लेकिन अब सल्मान बाहवली के किरदार में कैसे लगेंगे पता नहीं हाला कि लोगों का मानना है कि सलमान खान से बहतर आपसंस बॉलिवुड के पास बाववली रिमेक के लिए है वैसे तो बाववली का बॉलिवुड रिमेक बनना ना के बराबर लेकिस सोचे की वाकई अगर ऐसी कोई फिल्म बने तो कितनी सांदार होगी प्रभास के किरदार के लिए तो हमारे पास कई आपसंस है वहीं जब बाववली रिलीज हुई तभी से लोगों ने इसकी बॉलिवुड इस्टार कास्ट सोच ली थी फिल्म में केटिना कैप्स तबू से लेकर अब से एक बच्चन तक को जगा मिली थी लेकिन आप वक्त बदल चुका है और बॉलिवुड भी हाला कि सुपरस्टार आज भी सल्मार खान है और उन्हें लीड रोल से कोई नहीं हटा सकता वाववली के साथ मिलकर वो आठ सो करोन का बॉक्स ऑफिस प्लान भी बना चुके हैं वैसे तो यसाज राजा मौली एक हजार करोन की मावारत की तयारी कर रहे हैं लेकिन वाकई वो चाहे तो इस स्टार कास के साथ बाववली का रिमेक बना सकते हैं अगर बाववली किरदार की बात करें तो रितिक रोसन रितिक पौराणिक और पिरियट किर्दार बड़े सांदार धंक से निभाते हैं एक तरफ जहां उन्होंने जोधागबर में कमाल किया वही मोहन जोद्रो कैसी भी फिल्म रही हो लेकिन रितिक रोसन फिल्म में ठीक ठाक लग गए थे वैसे भी उनकी फैन फालोइंग सांदार है ऐसे में बाववली के किर्दार में रितिक रोसन जान डाल देते हैं अगर आमिर खान को इस रोल के रूप में देखे तो उन्हें हर तरह के किर्दार में देखा जा चुका है लेकिन ऐसे कभी नहीं देखा गया तो आमिर खान अगर बाववली का किर्दार निभाते हैं तो कैसे लगते हैं ये देखना काफि दिल्चस्प होगा वैसे तो सलमान खान सुल्तान है लेकिन जब से बाववली रिलीज हुई है तब से सब का यही मानना है कि सल्मान को चाहे बॉलिवुड का बाह वली कहलो या फिर प्रभास को साउत का सुल्तान दोनों एक ही बात है वैसे भी बीर जैसे फिल्म में सल्मान खान अपना पीरियड ड्रामा वाला जल्वा दिखा चुके तमन्ना भाटिया वाला किर्दार स्रद्धा कपूर स्रद्धा कपूर तमन्ना भाटिया की अवंतिका किर्दार बाको भी निभालेंगी एक तरफ बागी में उनके इस्टंट्स तो लोगों ने देखी लिए हैं वहीं दूसरी तरफ स्रद्धा कामुक अंदाज में बेहत खूबसूरत लगेंगी और बाव वली के साथ उनके भीगे भीगे गाने अनुसका से ट्थी द्वारा निभाएगे रोल की बात करें तो लोगों का मानना है कि सुनाक्षी सिनहा देव सेना के किर्दार के लिए परफेक्ट होगी क्योंकि पहला तो वो रितिक रोसन के साथ रोमांस करती हुई सूट कर जाएंगी और फिर उम्र बढ़ने के किर्दार में वो भी बाकू भी जमेगी लेकिन कटपा का रोल को निभाएगा अगर ध्यान से देखा जाए तो कटपा के रोल के लिए नस्रुदीन साथ फिल्म का सबसे अहम किर्दार जिस पर पूरे देश की नजरे है आखिर उसने बाव वली को क्यों मारा ये नस्रुदीन साथ बड़े अच्छे से समझा लेंगे के बाद आता है एक महत्पूरू करेक्टर श्रियो गामी श्रियो गामी के करेक्टर के लिए विद्या बालंस से बेहतर कोई और चोईस नहीं हो सकती है वैसे अगर वो ये किर्दार नहीं निभाती है तो आपसंस में हमारे पास है अगर विज्जल देव के करेक्टर की बात करें तो इस रोल को अनफम खेर बहुत संजित्गी के साथ निभा सकते है उनमें निगेटिव, पोजिटिव और ग्रे हर तरह का स्टेट दिखाई दे जाएगा कालके असरो की राजा कालके की भूमका में नवाजु दिन सिद्ध की बेहतरी लगेगे तो दोस्तो अगर आपको भी बाहुवली की काश्ट के कुछ आइडिया हो तो हमें नीचे कमेंट बाक्स में जरूर बताए आजामोले स्टार बाहुवली को आज रीज हुए पूरे दो साल हो गए और इन दो सालों में भी फिल्म की यादे आज तक ताजा है चाहे वो प्रभास का किरदार अमरेंद बाहुवली हो या फिर राणा दगुपाती का किरदार भल्लाल देव फिल्म के दो साल पूरे होने की खुसी में फिल्म के ट्वीटर हैंडिल से एक सांदार ट्वीट किया गया था बाहु वली को पूरा हुए दो साल हो चुके है फिल्म ने ना केवल सांदार रिकार्ड बनाये थे बलकि भारतीय सिनेमा के स्टेंडर्ड से सांदार किर्तमान और उदारण भी लिखे सभी को धन्यवाद इस फिल्म को इतना प्यार देने के लिए वैसे हिंदी सिनेमा में भी बाहु वली ने काफी मिथक तोड़ी थी फिल्मों के लिए IPL सीजन ठंडा माना जाता है और इस दोरान लोग मैच देखना पसं करते हैं फिल्मे नहीं लेकिन बाहु वली ने साबित किया कि लोग फिल्मे भी देखते हैं और तावर तोड़ देखते हैं बास अरते फिल्मे देखने लायक होतो बाहु वली को फेस्टिवल के बिना रिलीज किया गया था अक्सर देखा गया है सलमान खान की ईद और शारुक खान की दिवाली आमिर खान का क्रिस्मस और जो बचे वो अक्षेकमार रितिक रोसन का इन सब चक्कर में पढ़कर फिल्मे नहीं कमाती हैं ये बाहु वली ने दिखा दिया एक मित इस्टारडम से कमाती हैं फिल्मे फिल्मे जब तक कोई बड़ाइस्टान नहीं होगा तब तक फिल्म नहीं कमाएगी ऐसा नहीं होता है बाव बली में तमन्ना छोड़ कर किसी को लोग नहीं जानते थे बलकि राजा मौले भी चाहते थे कि फिल्म में पहचानने हुए चेहरे हो जैसे रितिक रोसन, जान इब्राहिम पर ऐसा नहीं हो पाया और सायद अच्छा ही हुआ बात करते हैं परमोसन से परमोसन के बिना भी होता है गुजारा सारुखान रेल से रैस का परमोसन कर रहे थे तो अब से बच्चन एक ही दिन में दस सहर जाकर अपनी फिल्में परमोट किये इतने ज़्यादा परमोसन से कुछ नहीं होता बिना परमोसन भी फिल्में चल जाती है अगर ढंक से प्लान किया जाए तो कंटेंड होता है बॉक्स ओफिस का बाप केवल एक स्टार को लेकर गाने डालकर एक आइटम नमर और थोड़ा सा रोमान से फिल्म के लिए काफी नहीं होता फिल्म को कंटेंड चाहिए तब जाकर वो बॉक्स ओफिस पर टिकती है बिना आइटम सॉंग के भी फिल्म हिट होती है ये तो बॉलीवूट जरूर सीख ले स्क्रीन से नहीं दर्शकों से होती है कमाई हर स्टार अपनी रिलीज की स्क्रीन बढ़ाता जाता है जैसे अगर बजरंगी 4,000 स्क्रीन पर रिलीज हुई तो सुल्तान 5,000 लेकिन इससे कुछ नहीं होता उम्र इससे नहीं बनता हीरो हीरो और रोमांस उम्र देख कर किया जाना चाहिए वरना कितना भी सुपर्स्टार हो दर्सक उसे नकार ही देंगे फटाफट नहीं बन जाती फिल्मे बावबली पांच साल में बनी यहाँ प्रेम रतंधन भायो का स्रीवल जरा सा खिचा था कि आफ़त हो गई थी हमारे हाँ 40 दिन में फिल्म मिल्टा लेने की परंपरा है क्योंकि कई स्टार्ज की फिस भी हर दिन के हिसाब से होती है ऐसे में अच्छी फिल्में कहां से बनेंगी जो टिकता है वो बिकता है जो बॉक्स ओफिस पर 10 दिन तक टिका रहा वही भी का यहाँ पर उल्टा होता है शुरू के 3 दिन फिल्म ने जितना कमा लिया वही फिल्म की जमापोजी होती है क्लास वाले फिल्में कुछ फिल्में एक क्लास के लिए होती है ऐसा कुछ नहीं होता अच्छी फिल्में हर दर्सक वक्त देखना चाहता है तीन दिन में सव करों अगर फिल्म ने तीन दिन में सव करों कमा लिया तो वो ब्लॉक बास्टर है यहां बाह बली ने चार दिन तक लगातार सव करों कमाया डारेक्टर वो ही जो हीरो मनभाय हमारे आएक्टर अपना डारेक्टर ढूण लेता है जैसे कि सलमान ने टाइगर सिक्वल के लिए अपने सुल्टान डारेक्टर को फाइनल कर लिया जबकि एक था टाइगर कबीर खान की कहानी है जो दिमाग से काफी सक्चम है और जो मानते हैं कि सिक्वल ऐसे हवा में नहीं बन जाते एक फिल्म का हवा किसी फिल्म का इतना हवा नहीं बनाना चाहिए कि उसकी हवा निकल जाए जैसे कि Hero Remake को सलमान ने प्रमोट कर कि फिल्म की जान निकाल दी सिक्वल मतलब सिक्वल भाया सीधी सी बात है की ऐसी की तैसी कर दी थी वो नियम जो थे तो फरजी पर जिनका पालन बॉलिवुड हाथ मेर धोकर करता था फिल्म चल जाए या ना चले इन नियमों को बदलने के कोशिस किसी नहीं की लेकिन बाववली ट्यू ने एक एक दिन एक एक नियम की धज्या उड़ा दी और बॉलिवुड को सोचने की जरुत पड़ गई कि क्या वाकई ये नियम किसी काम के थे धीरे धीरे बॉलिवुड में अब ये सारे नियम बदले जा रहे हैं तो आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताएए क्या आप बाववली ट्यू का रिमेक करवाना चाहते हैं या नहीं या फिर नए सुरे से बाववली ट्यू की कहानी का आप इंतजार कर रहे हैं हम आपके प्रस्णों के उद्दर जाने के लिए बहुत उस्सुक है